वेल सो गुड मॉर्निंग गुड आफ्टनों गुड इनिंग टॉल फ्यों कैसे दोस्तो आप सभी लोग आप बहुत अच्छे होगे ऐसी अच्छे वाज तंदुरस्टा येगा और मैं भी बहुत अच्छा हूँ दोस्तो आज का सेशन के से बात करते हैं एक पॉजिटिव ए इच्छा करने है तो इस बार IDT में अस्सिपार उसके नीचे आपको सोचना भी नहीं है तो चली दोस्तो यहाँ पर येस हमारी सेशन के शुरुबात करते हैं और यू रेडी चलो अब यहाँ पर हम रिविजन करेंगे और रिविजन के बाद हमारा डिस्किशन को कंटिन्यू करेंगे हम चप्टर टू पर आये थे concept of supply अगर concept of supply ये चप्टर में हम देखे तो मैंने परसन की डेफिनिशन देखे थी येस रफ में वापस मेरे साथ मैं आपको specially time दोगा मेरे साथ आपको charts रफ में draw करना है ये practice बहुत डवलप करना है आपको taxable person taxable person में यहाँ पर जहां तक देखा जाए registered और liable to registered हमने concept देखा है आप voluntary registration भी लेते हो तो आप taxable person हो जाते हो मतलब GST में कोई basic exemption नहीं है GST में आपको कुछ limit तक without registration supply allow किया है and without payment of tax allow किया है but once you registered आपको GST अब जब तक आपके पास registration है तब तक देना पड़ेगा cancel हो जाए यह आप cancel कर देओ तो फिर आपको किया याद रखना है कि जिसका आपके पास अगर UIN होगा तो वो केस में आप register person नहीं कहला जाओगे supplier में कुछ याद रखने दरवत नहीं recipient की definition चलो recipient की definition ट्राइक करो यहाँ पे recipient की definition ट्राइक करो रफ में imagine करो और ट्राइक करो चलो do it do it चलो roughly आपने देखा हो गया इसा consideration and consideration नहीं है consideration है consideration है consideration नहीं है consideration है तो जो consideration दे रहा है नहीं है तो जिसको हमने goods delivered किया यह service जिसको render की और उसका agent भी उसमें consider ऐसा रफ में बार बार ट्राइक करना और उसके बाद में यहाँ पे taxable supply हाँ यह चार्ट ट्राइक करो यह चार्ट बिना देके ट्राइक करो सोचो उसके उपार तो लो do it बिना देके ट्राइक करो ट्राइक कि आपने बिना देखे ट्राइक कर लिया जो मुझे ODPD में देखे वो पॉस करके ट्राइक करना और यह करो आ इग्णॉर मत करना बेरी गुद supply supply दो टाइप के taxable और non-taxable supply देखो मैं आपको कहो क्या मैं पढ़ा रहा हूँ लेकिन सी पढ़ाने से subject में interest जो है लेकिन उसमें आपको value addition तब ही होगी जब आप अपने तरफ से उसमें कुछ add करोगे बार बार रिपीट करोगे बार बार रिवाइस करोगे तो यह आपके लिए बहुत जरूरी है तो non-taxable supply है जब भी इस act में word use करो तो 6 supply ही non-taxable बोले जाएंगे और taxable supply है अगर हो तो जो taxable है जैन सुनिएगा हम exam उसको ही कर सकते जो taxable है I hope you understood now यह तो था विड़ा और मेरे class में मैं पहले कह देता हूँ मेरे class में आपका subject का interest और आपकी subject की depth दीरे दीरे बढ़ेगी इसलिए मैं वो teacher नहीं हो कि पहले class में impress कर दो और फिर course भगा गया होगा हा लेकिन जैसे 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 मेरा class करोगे यह आपको feel आगया होगा जैसे जैसे आप मेरा class करते जाओगे आगया आगया बढ़ते जाओगे आप depth पकड़ते जाओगे यह अगर feel आया होगा जिसको भी honestly feel आया होगा F type किजिएगा okay feel का F type किजिएगा बस मैं आपको इतना कहना जाओगा कि म तो जहां तक देखा जाए, जो not leviable to tax है, उसके बाद में exam supply है, next अगर हमने देखा तो section 7, section 7, अब आप एक काम करो, मुझे ऐसा chart बना के दो, okay roughly मेरे साथ बना, roughly मेरे साथ बना रहे ये chart, rough में लो, यहाँ पर section 9, 1, okay section 9, 1 में अगर आप देखोगे, चलो करो मेरे साथ ड्रॉ पहले तीन पार्ट बना, पहले तीन पार्ट बना, पहला, okay पहले तीन पार्ट बना, पहला यहाँ पे नाला एक किशन, यहाँ चलो, यहाँ पहला लो, levy, दुसरा assessment, और तिसरा, okay, personal liable to pay tax, liable to pay tax, उसके बाद में levy में करो तीन पार्ट, लेवी में three parts करो, क्या था लेवी में three parts, यहाँ पे पहला charge, yes, दुसरा value और तिसरा rate, आये, रफ में बना आपका chart, charge value and rate, चार्ज में, रफ में लिको, intra या inter, ऐसा लिको, खुद को भी नहीं समया ना चीए, supply of goods या supply of services, okay, intra और interest rate supply of goods or services, except, except यहाँ पे जिस छे product लिख दो six product, नहीं आएगा, उसके बाद में value, value में लिको, section 15 में fix होगा, rate, rate notified by government, notified by CG, on recommendation of council, but maximum, maximum 20, 20 and 40, okay, so यहाँ पे उसके बाद में assessment, sorry, assessment नहीं, collection, यहाँ पे आएगा collection, क्रु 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 में आप चाहता हूं, collection, और collection में, रफ में आप बना रहे हो तो, एक मिनद, एक मिनद, collection, बिटर ध्यान दो, ध्यान दो, please, please ध्यान दो, कोई टाइम पास नहीं, अभी कोई भी thought दिमाग में होगा, तो सब को बाजी में रोको, ध्यान दो, collection, collection, prescribe होगा, prescribe होगा, और person liable to pay tax, तो कौन होगा, taxable person, यहाँ तक आगे आप chart बनाते, बनाते, अ अब supply याने क्या, तो supply याने क्या, ऐसे करो, हाँ, ऐसा arrow बताओ, section 7, section 7, मतलब यहाँ से जनम होता है, okay, यहाँ से, इस गंगा से, section 9 के गंगा से, supply की river निकलती है, okay, तो यह supply word यूज कर लिया, लेवी में, तो what do you mean by supply, तो यहाँ से उपज हुआ, section 7 का, अब section 7 जो है, okay, इसका जो उपज हुआ है, वहाँ से, okay, 7, 1, okay, बना, बना, मेरे साथ रफ में बना, section 7, 1, 7, 2, 7, 1, include, रफ में बना, और 7, 2, exclude, 7, 2, exclude, 7, 1, include में, जहां तक दिखा जाए, supply includes, includes में दो पार्ट, includes में दो पार्ट, okay, consideration है, without consideration है, okay, consideration है, consideration है, इसमें दो पार्ट किये थे हमने, 7, 1, A, okay, 7, 1, B, आपको याद होगा, तो 7, 1, A, 7, 1, B, और यह without consideration, 7, 1, C, जिसके निचे हमें, schedule 1 देखना है, जिसके हमें, निचे schedule 1 देखना है, clear, 7, 1, A, आरहो, आफ फ्लो में आरहो, पुरा, पुरा 9 के साथ connection होते जा रहा है, 7, 1, A, जो है, all forms of supply, supply of goods, या supply of services, all form बड़ा important word है, okay, rough में लिखते जा, all form बड़ा important word है, supply of goods और supply of services, इसमें, okay, 4 cumulative conditions है, okay, such as, such as, okay, sale, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal, made or agreed to be made, ऐसा rough में draw करते जा, made or agreed to be made, for consideration in the course of adherence of business, मैं जब पढ़ता था, इतनी practice किया, मैंने ऐसे chart connection की, और ये बड़े chart system का development ही मेरे से हुआ है, आज आप बहुत जगा बड़ा chart system देखते हो, okay, सब कुछ देखते हो, ये उपजी मेरे से है, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, जो है, वो सच आपको बता रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर consideration, बिलकुल consideration की definition, अब आप क्य करोगे, जब आप ये chart बना रहे हो, okay, और हमने इसके लिए two and half page रखा हुआ है, तो आप sticky notes लेखे ये chart में, consideration की definition यहाँ attach कर दोगे, यान एक अलग page पे लोगे, और consideration अने क्या, यहाँ attach कर दोगे, consideration अने क्या, तो अगर आपका consideration का chart याद होगा, तो consideration दो पार्ट में divide होत money otherwise, at forbearance, okay, क्या, तो in respect of, in response to, और for inducement of SOG और SOS, okay, दो चीज़े इसमें नहीं आएगी, क्या नहीं आएगी, subsidy नहीं आएगी, okay, रफ में subsidy नहीं आएगी, और दूसरा वेटा, यहाँ पे deposits नहीं आएगा, जब तक वो adjust नहीं होता है, चलो, तो यह हमने यहाँ पे देख ल चोटे-चोटे नदी नाले भी निकलेंगे, जैसे goods का, service का, goods और service का chart, अगर आपको याद होगा, तो आप एक छोटे से page पे बना के यहाँ attach कर सकते हो, एक बड़ा chart बना सकते हो, goods और service का chart, आपको याद होगा, तो goods, service, okay, goods means any kind of movable property, service means, okay, service means, means anything other than goods, दोनों में से common क्या रखो, okay, इसमें actionable claim है, और growing crops वगर है, और इसमें separate consideration for use of money है, okay, दूसरा, conversion of money है, और to facilitate it, और arranging the transaction of securities है, बस ऐसा भी flow आपने draw किया, daily basis पे, जब तर class हमारा चाल हो है, enough, enough, आप concept से connected हो, concept से connected हो, और यह सीव यह subject में नहीं बटा, आप बहुत सारे subject में यूज कर सकते हो, औ और आपको सच बता दू, जैसे मैंने इन subject में DT, IDT और law अच्छा score किया, आप भी इसमें अच्छा score कर सकते हो, okay, ऐसा flow बना के बार बार, okay, चल यह, यहाँ पर यह था, चल यह, अच्छा लगा होगा, तो A type करो, चलो, यह goods का definition हमने complete किया था, उसके बाद मैं service का definition complete किया था, कुछ important बाते होगी तो मैं revise कर लूँगा, meaning of money में सीव इतना याद रखना है, numimistic value अगर जिसकी होगी, तो वो money के definition में, numimistic value होगी, तो point याद रखना, money में commercial papers, certificate of deposit banks के cover होते है, उसके बाद मैं interest का ये chart याद रखना, interest का ये जो chart है, इसमें interest जो loan advances and deposit है, except credit card का interest, वो अभी फिलाल, वो service है, I repeat, बोल एक बार मेरे साथ, वो service है, but फिलाल exempted है, दूसरा, अगर ये interest on delay payment of consideration for SOG और SOS, SOG और SOS, तो ऐसे case में, यहाँ पर, जहाँ तक देखा जाए, तो वो value में tax आता है, और हम valuation chapter में देखेंगे, delay payment of consideration, securities में, अगर आपको कुछ याद रखने लाए होगा है, तो ये table, ये table पर सबाल पुछा जा सकता है, future contract, forward contract, ये derivative contracts है, वैसे तो, अगर ये square off हो जाते हैं, तो GST नहीं आता है, लेकिन अगर इसमें commodity delivered करना पड़ा, तो फिर GST as a commodity, as a supply of goods उसके ओपर आएगा, security depth, ओके, ये securities मानी जाएगी, और transaction in instrument like swap or foreign exchange, ओके, ये भी securities मानी जाएगी, उसके ओपर GST ने आएगा, तो एक table ये आपके लिए important है, security lending scheme, CBIC circular है, कि अगर आप किसी को security lane करते हो, तो वो facilitate or arranging the transaction in security माना जाएगा, service माना जाएगा, और उसके ओपर supplier को GST देना पड़ेगा, अगर holding company ने subsidiary company में share hold करके रखे, तो वो service में नहीं जाएगा, वो securities hold करके मानी जाएगी, और उसके ओपर GST नहीं आएगा, चलिए, फिर various form of supply, sale, transfer, बार्टर, ये definition GST में वैसे कोई भी important नहीं है, reason ये है क्योंकि जब उन्होंने कह दिया किसी भी form का supply हो, और कि यहाँ पे goods और service का, वो यहाँ पे supply माना जाएगा, और GST आएगा, इसलिए ये reference के लिए ठीक है, लेकिन मैं कह दूँ कि आपको consideration मिला किसी भी बात का, तो आधर वो goods होना चाह है, अगर वो उसमें mobile property नहीं होगी, तो वो service में classify हो जाएगा, okay, I hope you understood, उसके बाद में agreed to be made, agreed to be made पे special discussion किया था, मैंने कहा था कि आपको अगर advance मिलता है, तो advance पे GST आता है, यानि जो month में advance मिला, वो month में GST आ जाएगा, लेकिन इस बात का धान रखे कि government ने एक notification issue किया, वो notification number 66 by 2017, जिसमें goods के advance पे फिलाल रोक लगाई हुई है, यानि अगर goods का advance मिलता है, तो GST आपको तब देने की जरुवत नहीं है, आपको GST तब देना पड़ेगा, जब actually, सुनें, तब देना पड़ेगा, जब actually आप invoice issue कर होगे, लेकिन service का advance होगा, तो वो situation में आपको G dip में पड़ेगे, इसके practical issues पड़ेगे, okay, problem solve करेंगे in the chapter time of supply, consideration, okay, consideration की आपको तीन बाते याद रखनी है, okay, पहला तो consideration clause A में आपको payment form में आएगा, फिर वो उसमें आपको money आएगा, otherwise आएगा, दूसरा action form में आएगा, action में act या forbearance जिसकी monetary value consideration मानी जाएगी, okay, वो आप money, otherwise act या forbearance जो है, ये चार consideration in relation to your supply आ सकता है, in response to your supply आ सकता है, और for inducement of your supply आ सकता है, okay, बहुत thin line difference है, inducement का, एक case study आपको में समझाना चाहोगा, शायद आपकी और understanding और एक practical approach से आपको बताना चाहोगा, अभी बहुत सी बार ये सवाल उठता है, और ये advance ruling में भी सवाल ग induce करती है, okay, sales बढ़ाने के लिए, याने बहुत सी बार यहाँ पर, दो मिनट बेटा, जस्ट टू मिनट इन्टी करती है, अपना sales बढ़ाने के लिए, induce करती है, अपना sales बढ़ाने के लिए मतलब क्या, कि भई आप अगर ये target अचू करोगे, तो हम आपको 10 quantity free देंगे, तो या बहुत सी बार department ये करता है, कि ये 10 quantity जो free है, ये real sales में free नहीं है, ये induce किया गया sales बढ़ाने के लिए, जिसके against में action, ये consideration है कि वो target अच्चू कर रहा है, तो ऐसे case में ये जो 10 quantity free दे गई, bonus दिया गया, incentive दिया गया, इस incentives जो आप quantity में दे रहे हो, goods के form में दे रहे हो, service के form में दे रहे हो, उस पर GST आना चीए क्योंकि ये inducement है, लेकिन इसके ओपर अभी court की clarity नहीं है, अभी कुछ advance rolling का कहना है कि नहीं, it's a type of sales promotion, वो completely free supply है, और ये जो discounts दिये जाते है, incentive दिये जाते है, वो section 15.3 में के GST नहीं आता है, कुछ advance rolling ही आई है, लेकिन clarity नहीं है, कि वो inducement है, या section 15.3 discount का benefits है, अभी फिलाल exam में अगर ऐसा कुछ आया, तो मैं आपको section 15.3 refer करने का होगा, और section 15.3 में as a discount incentive उसका deduction मिलेगा, वो free supply माना जाएगा, और उस पे जो CBIC के clarification है, उसके पर GST फिलाल नहीं आएगा, अभी कोई clarity ना होने के वज़े से exam में आपको तो यह लिखना है, कि ऐसा कोई point आया, तो यह free supply है, और यह inducement में नहीं आएगा, और इसके उपर GST नहीं लगेगा, पता नहीं future में इसके उपर, क्या होता है, जहां तक है, भाई साब, advanced learning बहुत सारी है, अलग-अलग है, मैं जो कह रहा हूँ वो समझ लो, आपको search करना ह तो आप Google में search कर सकते हो, regarding to this, उसके बाद में next, जहां तक देखा जाए, तो यह हमने inducement के बारे में देखा, उसके बाद में दो बाते आपको बहुत अच्छे से learn कर लेनी है, government की subsidy और deposit, government की subsidy यह value में add नहीं होगी, even though पैसा मिल रहा है, consideration मिल रहा है, पर वो consideration नहीं माना ज question आया था, कि local body से subsidy मिले, अब आपके दिमाग में क्या fit कर दिया, कि government, government आप local body समझ लेते हो, समझ लोगे कोई activity करो, और municipal corporation से मुझे subsidy मिले, municipal corporation से अगर मुझे subsidy मिलती है, तो वो add होगा, क्योंकि उन्होंने specifically कहा है, central और state government की subsidy एक्सलोड होगी, तो ख्याल रहा है, अगर municipal corporation से मिलती है, तो वो value में consideration माना जाएगा, private organization से मिलती है, तो वो value में consideration माना जाएगा, उसके बाद में deposits, जब तक आप adjust नहीं करते हो, तब तक उसके वो consideration नहीं बुला जाएगा, यह deposit में दोनों कवर होते है, refundable और non refundable, दोनों भी इस deposit में cover किये जाएगे, non refundable में reasonable basis पे आप tax planning कर सकते हो, done, okay, tax planning कर सकते हो, उसके बाद में हमने inducement का example देखा था, free supply में, आपको यह clarification अच्छे से जाना है, यह charitable sector को यह clarification बहुत ज्यादा affect करता है, donations, donation पे, okay, कब tax आता है, और कब नहीं आता है, okay, donation, charitable trust, या कोई भी religious trust में ध्यान रहा है, अगर donation में, quit, pro, pro, okay, अगर होगा, मतलब obligations होगे, okay, कि यह करना पड़ेगा, एक तरका advertisement होगा, promotion होगा, तो विर वो donation पे GST आएगा, पर अगर just voluntary donation है, और उसमें कोई obligation नहीं, और जो भी हमने name plate बगरे लगाई, यह act of philanthropy है, act of gratitude है, पर उसमें कोई obligation नहीं था, तो वो supply for consideration नहीं माना जाएगा, और supply for consideration नहीं माना जाएगा, तो GST नहीं आएगा, क्यों क्योंकि यह clarification इतना अच्छा है, यह कहता है, कि दोनों चीजें होगी, तो ही GST लगाएगे, पैसा मिला, just पैसा मिला, इसलिए GST नहीं लगाएगे, या आपने supply किया, अपर consideration नहीं है, GST नहीं लगाएगे, दोनो contractual reciprocity होना चाहिए in the course of business, चली, यह अपने देखा, उसके बाद में, एक case यह भी आया था, कि जब कोई artist है, gallery में अपना, okay, art, statue work भेज रहा है, तो remote के वो supply नहीं, क्योंकि वहाँ तो consideration है, नहीं, तो remote के बाद वो supply नहीं, लेकिन जब वो actually sale होगा वहाँ से, उस वक्त वो supply माना जाएगा, okay, फिर और कुछ CBIC clarification देखेते हैं, इसमें से यह clarification कुछ important है, कि आपने warranty period में, ऐसा case study आ सकता है, कि machine बेचा, और फिर warranty period में spares additional supply किये, जिसकी value, okay, यहाँ पर 1 lakh है, बहुत सारे student mistake क्या कर देंगे, spares warranty period में free दिए, तो वो 1 lakh value दिए, value में add कर देगे, नहीं okay, साथ साथ में, okay, religious trust में, अगर आपने, okay, कुछ charge भी किया होगा, पर वो not in the course of business है, वो business नहीं माना जाएगा, इसलिए उसके पर GST नहीं आएगा, तो यह सारी बाते हमने यहाँ पर discuss की, और यह हमारा, okay, revision complete हुआ, मजा आया होगा, तो MZMZ type करो, अब आते हैं, next definition पर, और हमारी next definition रहेगे, in the course or furtherance of business, जैसे में, अभी तक हम section 7 1 A ही देख रहे हैं भाई, अगर आपको याद होगा, तो section 7 1 A में, पहला, such as, such as, sale, transfer, barter, action, etc, made or agreed to be made, हमने देख लिया, okay, consideration होना चाहिए, यह भी देख लिया, और यह सारी चीज़े business में होनी चाहिए, तो यह चारो condition, cumulative condition है, यह सारी present होगी, तो ही supply माना जाएगा, और तो ही GST का current लगेगा, चलो, in the course or furtherance of business देखते हैं, वो क्या कहते हैं, GST and commercial transaction, GST primarily applies to commercial transaction, underline, GST एक business tax है, और आपके transaction commercial purpose के होगे, तो वो case में GST आएगा, making it crucial to determine whether supply falls within the course or furtherance of business, ठीक है, next, exclusion of personal supplies, very important, जैसे मैंने आपको का, GST एक commercial transaction है, और आपका transaction in the course of business, और furtherance of business होना चाहिए, तो इसका एक meaning भी आता है, और इससे एक message भी आता है, message अगर आप लेते हो, तो message यह आता है, कि supplies made by individual in their personal capacity, यह बत important है, made by individual in their personal capacity, do not fall under GST unless they align with the definition of business, अगर किसी ने supply किया होगा, sale किया होगा, पर वो in the course of business नहीं किया, personal capacity में गया, तो इसके ओपर GST नहीं आएगा, नहीं आएगा, अब देखो, यह कैसे जानना कि वो personal capacity में है, और वो business में नहीं है, क्योंकि अगर आपने personal capacity में किया होगा, तो GST नहीं आएगा, क्योंकि वो in the course of business नहीं है, तो सबसे पहले समझ लेते हैं, in the course of business किया, business की definition स समझ गई, तो definitely, आपको फिर यह conclude करना आसान हो जाएगा, कि in the course of personal capacity क्या होती है, तो चलो, आजाते हैं, business की definition पे, तो understanding of in the course of utterance of business, यह समझना जुरूरी है, तो business की definition यहाँ चलिए, देखते हैं, आजाओ, business includes, अब अगर आप यह business की definition देखते हो, ठीक है, यहाँ पे, तो थोड़ा simplified word में मैंने notes में दिया हुआ है, ओके, यहाँ पे bare act का, जो definition है, simplified इसमें मैंने दिया हुआ है, title दिया है, diverse activity, भई, business में बहुत सारी diverse activity आती है, यह title मेरे बनाया है, ठीक है, आपको bare act में नहीं मिले गए, पर titles आपको याद रखने के लिए, diverse activities, it encompasses a wide range of activities such as trade, commerce, manufacture, profession, vocation, adventure, वेजर और any similar activity, last way open है, अगर कोई trading activity करता है, business है, commercial activity करता है, business है, professional करता है, vocational, कभी-कभी करता है, business माना जाएगा, इतनी diverse activity ले ले ली न, adventurous activity करता है, गोवा में, या फिर कई hill station पे business है, वेजर, वेजर मतलब, और sales में betting लगाना, okay, wagering activity करता है, business है, और last में तो कह दिया, any other similar activity, business है, ख्याल रहे है, sales purchase करना business है, यहां तक अपने धारनाओ को restrict मत करना, अपने perception को restrict मत करना, थोड़ा और इसके बाहर जाओ, मतलब मेरा कहना कहा है, अगर आप sales purchase नहीं भी कर रहे होगे, पर manufacturing कर रहे है, manufacturing कर रहे है, तो वो भी business है, manufacturing कर रहे है, वो भी business है, okay, मैं definition business की पड़ा रहा हूँ, और business यह वड़ बहुत जगा यूज किया, क्योंकि जैसे registration करना है, तो जहां से आप ordinary business करते हो, वो प्रिमाइस का registration करना है, मतलब, okay, business करते हो का मतलब क्या है, जहां आप manufacturing कर रहे हो, कोई factory है, वहां से sale नहीं हो रह रहे है, अब वहां intermediate goods बन रहा है, तो वो situation में भी उसको business माना जाएगा, okay, तो manufacture, profession, vocation, adventure, wager, यह any similar activity, regardless whether it is conducted for profit motive or not, समझ लो, यह बड़ी, okay, important line है, generally आपकी दिमाग में क्या fit हुआ है, आपकी दिमाग में यह fit हुआ है, कि business मतलब activity carried out with an intention to earn the profit, नहीं, okay, GST में business की definition ऐसी मत पाइड है, और उसमें तो आखरी में यह कह दिया है, कि यहाँ पे उसमें profit motive हो या ना हो, okay, तो इसका logic भी समझ लो, profit motive हो या ना हो मतलब क्या, अगर आपने कोई goods बेचा, और आपने dead stock निकालने के बेचा, या आपने less than cost of production में बेचा, GST तब भी आएगा, आप यह नही सकते हो sir, इसमें तो profit motive नहीं था, कोई charitable organization sell कर रही है, profit motive नहीं था, नहीं भाई, charitable organization भी person है, taxable person 20 लाग के बाद होगी, okay, जब वो registration के लिए liable हो जाएगा, और अगर उनका profit motive हो या ना हो, okay, उनकी activity business मानी जाएगी, तो इतना scope बढ़ा दिया, कि आपने loss में भी goods बेचा, तो भी आपके price पे GST आएगा, that's all, okay, उसमें profit motive हो या ना हो, ये नहीं देखा जाएगा, चली, अगर आपको ये समझ में आओगा, तो clause A type कीजिएगा, clause A type कीजिएगा, now, clause B, अब दिखो, पहला clause A में, उन्होंने हमारे सामने वड़ा पाउ रख दिया, main बात उन्होंने के दी, okay, clause A, ये main बात है, इसके साथ साथ, अब चटनी, मिर्ची, बगएरे, जो है, बाकी चीजिए हम business में add करेंगे, अब छोटी-छोटी activity, okay, वो business में add कर रहे है, और GST का scope बढ़ा रहे है, पर पहले diversified activity उन्होंने cover कर ली, diversified activity cover कर ली, अब उसके साथ-साथ वाली activity व connection with, or incidental, or ancillary to, sub clause A, sub clause A में, okay, यहाँ पर, जो हमने define किया, let's take example, trade, हमने sub clause A में का, commerce, commercial activity, हमने sub clause A में का, manufacture, हमने sub clause A में का, और इससे, okay, related connected, okay, related connected, कोई activity होगी, तो वो भी business का part माना जाएगा, आप इस बात से नहीं बच सकते, कि भाई, ये तो main activity नहीं हमारी, ये तो चल बिजनेस करते-करते, ये भी कर लिया, आपने, related activity कर लिया, okay, तो वो उससे आप नहीं छूट सकते, वो भी in the course of business माना जाएगा, और government उस पर भी GST लगाएगी, तो sir, ये related connected, ancillary, okay, ये activity मतलब क्या, related connected, ancillary, okay, ये connected activity ने क्या, चलो, बता देता हूँ, जैसे, okay, simple example लेता ह मेन है, उसका finished goods बनाना, बेचना, पर कभी-कभी क्या है, कोई पुरानी मशनरी थी, वो second hand हो गई, scrap हो गई, देखो, scrap भी बढ़ा है वह पर, और उसने वो scrap sale कर दिया, machine का, अब machine का scrap sale करना, उसका main business नहीं है, उसकी main trading activity नहीं है, main profession manufacturing नहीं है, लेकिन, okay, अब वो जो machine थी, machine बेच दिया, उसने, okay, even though यह main business नहीं है, but connected to business है, okay, incidental to business है, okay, either business से connected होगा, okay, या incidental होगा, या incidental होगा, या ancillary होगा, मतलब क्या, connected मतलब, generally, connected ये word message देना है, देता है कि product के साथ ये चीज़ करनी पढ़ती है, वो connected हो जाता है, incidental मतलब, करनी नहीं पढ़ती है, पर generally ह करते है, okay, वो incidental हो जाता है, water rate में भी ज्यादा dip में मतलब, बस अभी इतना समझ लो, कि connected activity होगी, incidental ancillary activity होगी, तो वो case में, वो business के definition में आएगी, वो business के definition में आएगी, एक example देता हूँ, मेरा वापस, okay, जैसा मेरा profession है, training and coaching, मैं classes लेता हूँ, पर कभी-कभी क्या होगा करता है कि, okay, benches, जो है, पुराने branches, हम sale कर देते हैं, अब पुराने benches sale करना मेरा main business नहीं, but, वो benches मैंने asset का part बना है, business की asset हो, और business की asset मैंने वेची, तो यह connected to business है, तो जो भी चीजे, जो आपने business के खर्चे बताए है, business की asset बताए है, अगर वो चीजों का, आपका sale transaction हो दोस्तों, okay, जैसे main training है, साथ साथ में test series देता हूँ, okay, यह incidental activity है, ancillary activities है, okay, main training coaching services है, उसके साथ साथ में, आपसे encryption का पैसा लेता हूँ, encryption जो आपको software दे रहा हूँ, वो incidental activity है, okay, in the course of business है, okay, related to my business है, तो ऐसे बहुत सारे example है, okay, तो ऐसे बहुत सारे example है, कि जहाँ पर in the course of business बोला जाएगा, और यह connected activity पर GST आएगा, तो old furniture यह scrap by trader of mobile shop, business बोला जाएगा, old machinery manufacturer यह manufacturer ने बेज दी, अब यह manufacturer ने old machinery बेज दी, देखो हमारा code भी match हो रहा है, okay, manufacturer ने old machinery बेज दी, तो ऐसे situation में, वो incidental or connected to business बोला जाएगा done, तो अब मैंने पढ़ाया, आपने, मैंने जिस तरह से पढ़ाया, उस तरह से आपने ले भी लिया कि भी यहाँ, okay, connected to ancillary activity, इसको दूसरे perception से भी पढ़ाया जा सकता है, कि, okay, जो activity, जैसे मैंने अभी आपको यह कहा कि connection, incidental, ancillary activity, okay, जो business related है, okay, वो यहाँ पर consider किया जा done, यह समझ में आया कि नहीं आया, अरे बोलो, अब इसमें मैं आपके साथ एक case share करना चाहोगा, और वो कौन से, इसको थोड़ा अलग वे से समझते हैं, वो case share करना चाहोगा, CST का case था, और इसको अलग perception से समझते हैं, तो और मज़ आएगा, क्या अलग perception से समझते हैं, CST का case था, और CST में भी business की definition नहीं थी, central sales tax पे business की definition नहीं थी, case था, बालाजी trust, okay, versus, यहाँ पे central sales tax department, okay, तिरुमती बालाजी trust जो थी, वो लड्डू sale कर रही थी, और लड्डू, okay, यहाँ पे contractual reciprocity में sale कर रही थी, जिसे हम quit pro, वो कहते हैं, मतलब, जो यहाँ पे पैसा देगा, डोनेट करेगा, उनको लड्डू दिये जाएगे, okay, quit pro quo में, कि भाई, जो पैसा देगा, उनको लड्डू दिये जाएगे, लड्डू कोई voluntary नहीं दिये जा रहे थे, कि भाई, okay, आप पैसा दो मत दो से सुनना, लेकिन जहां तक देखा जाए, तो यहाँ पे, CST Department, पुराना केसे पर मैं समझाओगा आपको, CST Department ने, Balaji Trust, क्योंकि बहुत बड़ा revenue था, तो इतना बड़ा amount, okay, देखके, CST Department के मन में भी लड्डू फूटा, और उन्हें ने का कि Boss, अगर हम इस पे CST लगा सक तो Department का बहुत बड़ा revenue हो जाएगा, okay, तो Kerala Government का बहुत बड़ा revenue हो जाएगा, तो ऐसे case में, जहां तक देखा जाए, CST Department का बहुत बड़ा यहाँ पे revenue हो जाएगा, तो अब देखो क्या हुआ, जहां से सुनना, कि CST Department ने यहाँ पे notice बेजा, तुरुपति बालाजी Trust, और notice बेजा कि भई, आपको जो है, इस लड़ू जो आप sale कर रहे हो, वो quit pro quo में है, और quit pro quo में होने के वेज़े से, okay, वो supply for consideration, sale for consideration माना जाएगा, और उसके उपर GST आजाएगा, तो वहाँ से reply है, जो भी उनका counselor होगा, उसने बहुत अच्छा reply दिया, कि जहां तक है, हमा इसले को in the course of business नहीं है, क्योंकि ये लड़ू बेचना हमारा कोई business है नहीं, तो department ने का, ऐसे कैसे, लड़ू बेचना क्यों, आपका business नहीं है, आप consideration ले रहे हो, पैसा ले रहे हो, तो जहां तक देखा जाए, तो यहां पर temple वालों ने ये अपना contention रखा, कि जो यहां प होता है, आसता, दर्शन लेने आते हैं, और जब वो यहां पर इस activity के लिए आ रहे है, उसके साथ साथ लड़ू दिये जा रहे है, मतलब लड़ू देना हमारी main activity नहीं है, लड़ू incidental activity और ancillary activity है, तो CST department ने फिर वो बात पकड़ ली, कि ठीक है, मानते है कि लड़ू दे environment, ओके, तो जहां तक देखा जाए, लड़ू देना, जहां तक देखा जाए, ये कोई हमारी sweet shop तो नहीं है, वो तो ancillary activity है, जो दालू आ रहे है, दर्शन लेने, तो जहां तक देखा जाए, तो बेटा, एक चीज़ समझ लो मैं तुमारे questions में involved हो रहा हूँ, मैं अपनी case study छोड़ रहा हूँ, और मैं आपको ये कह रहा हूँ कि please, please, मेरी request है, जब मैं flow में होना, तब question नहीं डालना, जब मैं आपको पूछू ना तब डालू, ये तो मैं rhythm तोड़ दूँगा, और rhythm मेरा तोड़ गया, कि उसकी beauty ख हो चुकी है, पुराने सवाल जो है, जब मैं आपको कहू question पूछो तब पूछना, clear, अब जैसे लड़ू, मैं यहाँ पर लड़ू explain कर रहा हूँ, और तुम वेजर पर चले गए, कोई connection है, लड़ू का और betting का, वेजर रहने betting, race betting, race पर betting लगा जाता है, वेजिंग किया ज लड़ू जो है, यहाँ पर आदरपदेश गौवर्मेंट जो है, sorry, CST डिपार्टमेंट जो है, CST डिपार्टमेंट ने का कि नहीं नी, लड़ू जो है, हाँ, ठीक है, वो connected activity है, ancillary activity है, वो भी तो business के definition में आती है, clause B में आती है, क्योंकि same definition CST में थी, तो ऐसे situation में जहा आपकर GST आजाएगा, अब देखो यहाँ पर, द्यान से सुनना, तो यहाँ टेम्पल के, कॉंसेलर ने यहाँ पॉइंट रखा कि हाँ, वो incidental है, connected है, ancillary है, पर law यह कहता है, business के scope में, वो ही incidental activity आएगी, connected activity आएगी, जो clause A से related है, मतलब आप कोई भी incidental activity बिजनेस में नहीं ला सकते, वो activity ट्रेट से connected होना चीए, मतलब main trade होना चीए, main manufacture होना चीए, main profession होना चीए, तो अगर आप main activity करते वक्त incidental कर रहे हो, सुनना, main activity करते वक्त incidental कर रहे हो, तो वो business में आएगी, यहाँ हमारा main activity कोई trade नहीं है, श्रदालू आ रहे है, दर्शल ले रहे है, वो कोई business नहीं है, श्रदा करना, दर्शल लेना, पूजा करना, यह कोई business नहीं है, तो ऐसे situation म उससे related activity, जब मेन ही business नहीं है, तो उससे related activity कैसे आईगी business में, agreed by the court, और यहापे court ने decision दिया कि yes, even though sale होगा लड्डू का, even though quid pro quo होगा, even though something in return होगा, लेकिन यह business के scope में नहीं आता है, और कि ना related के scope में आता है, इसके ओपर GST, इसके ओपर CST नहीं आएगा, तब CST था, अगर GST पढ़ा है तो बेटा, yes, incidental ancillary activity, अगर यह तब, यह definition तब picture में आएगी, जब तुम main trade कर रहे हो, manufacture कर रहे हो, adventure, adventure में समझना क्या है भाई, okay, adventure में गोवा गए, गोवा में, आप parachute में बेठे हो adventure है, okay, आप cruise ship में बेठे हो adventure है, आप sea shore पे मस्ती कर रहे हो adventure है, okay, तो कोई वो activity adventure जो है, कर रहा है, आप, okay, hill station पे गए कुछ adventurous activity कर रहे है, snow, snow पे adventurous activity कर रहे है, उससे दूसरा कोई दूसरा meaning नहीं है, अगर यह adventure का meaning है, कि यह adventure activity कोई करता है, तो वो भी business माना जाएगा, okay, नहीं, सिमिलर activity में भी नहीं जाएगा, कोट ने यह माना कि तुम क इस में ले रहा हो, ancillary, ancillary, यह clause B में तभी आएगा, okay, ancillary activity clause B में तभी आएगा, जो आपकी main होना चाहिए, तो ancillary business का part माली जाएगे, I hope आपको समझा होगा, okay, I hope आपको यह बात समझी होगी, तो यह था, regarding to related activity, चलिए, तो clause B, by court ने decision बिलकुल सही दिया, मैं favor में हूँ, बस discussion को यह ही रोपता है, क्योंकि मैं भी court के beyond नहीं जा सकता, okay, done, okay, यह था clause B, अब आजाओ, clause C में, अब आजाओ, clause C में, any activity or transaction, in the nature of sub clause A, whether or not, in their volume, frequency, continuity, regularity, of such transaction, टीक है, अभी training example लेता हो, nature of activities, अब आप नेचर का होगा, तो, okay, training example लेता हो, भई मैं IDT पढ़ाता हूँ, IDT face to face classes पढ़ाता हूँ, online classes पढ़ाता हूँ, अब यह जो IDT का knowledge, मेरे profession से, vocation से, business से आया है, अब किसी ने मुझे का कि, sir आप YouTube पे एक आपका वीडियो दो, और IDT के कुछ cases आप share करो, यह मेरी frequent activity समझ लो, पून नहीं है, वैसे तुम्हें frequently करता हूँ, लेकिं example लो, मेरी कोई frequent activity नहीं है, regular activity नहीं है, continuity में activity नहीं है, frequency में नहीं है, पर मैं मेरा knowledge यूज़ कर रहा हूँ, YouTube पे वीडियो आ रहा है, और वो वीडियो subscription के base पर है, तो ऐसे case में, law यह कहता है कि, अगर आपका कोई भी activity नहीं कर रहे हो, जो clause A के nature से आया है, जो तुम्हारे trade से connected है, profession से connected है, उसके nature से extract हुआ है, और वो आप हो सकता है कि, regular नहीं कर रहे हो, frequency में नहीं कर रहे हो, कभी कभी करते हो, और उससे अगर consideration मिलता है, तो वो situation में, आपको GST देना पड़ेगा, example की तरफे, बहुत अच्छा example दे रहा हूँ, मुझे बहुत सी बार colleges में, guest lecture के लिए बुलाया जाता है, for IDT, और उसका मुझे कोई honorary amount मिलता है, सवाल यह है कि, उसका जो मुझे honorary amount मिल रहा है, क्या उस पर भी GST आएगा, answer is yes, clause C में, क्योंकि यह जो मैं वहाँ पर lecture ले रहा हूँ, यह मेरे profession से knowledge आया हुआ है, मेरे trade से, manufacture से knowledge आया हुआ है, okay, trade से, manufacture से knowledge आया हुआ है, और यह जब मैं वह activity वह execute करता हूँ, जो honorary amount मिलता है, okay, वो in the nature of clause A है, इवन दो मैं frequency में ने करता हूँ, मेरा main business नहीं है, okay, वो activity मैं continuity में ने करता हूँ, पर yes, वो in the course of business मानी जाएगी, government ने किसी चीज को छोड़ा नहीं, सब कवर कर लिया, nine clauses पढ़ाने वाला हूँ, मैं business में, हर facet government कवर कर रही है, बस government आपको simple word में यह कहना चाहती है, कि मुझे GST चाहिए, मुझे GST चाहिए, दोस्तों मैं आपको यह बता दू कि, मैंने खुद देखा है, YouTube पे देखा है, बहुत से, okay, teachers, मैंने आया है, यह business की definition, दो-दो line में खतम करते है, this, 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 incidental, this, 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 पर एक-एक word का importance है, सच में कहुता है, now, तुसा एक example लेते हैं, जैसे, यह बंदे की mobile shop है, यह बंदे की mobile shop है, mean business activity, mobile बेचना है, electronic products बेचना है, ठीक है, अब यह बंदे की पास experience है, 20 साल का, और यह 20 साल का experience यह आगया, अब यह समझ लो, यह same business चालो करना चाहता है, यह इसके पास गया, बोला की, भई मैं same business चालो करना चाहता हूं, मेरे city में, प्लीज आप मुझे advice, consultancy दो की यह business कैसे setup करना, अब बिजनेस को कैसे बढ़ाना, अब यह बंदे ने कहा, देख भई, वैसे तो मेरा mobile का business है, पर तु अगर मेरे से special knowledge चाहता है, तो मैं 5 लाग रुपेल होगा, तुझे advice देता हूं, advice देना इसका business नहीं है, यह कोई frequency में, transaction volume में नहीं करता है, लेकिन वो advice clause A के nature से जन्मी है, वो advice उसके trade profession से जन्मी है, क्यों न वो एक बार दे, कभी-कभी दे, पर कभी-कभी अगर दिल में यह खयाल आता है, तो उस पर भी GST लगता है, तो ऐसे case में, तो अगर YouTube की activity आप कर रहे हो, और आपको पैसा मिल रहा है, consideration मिल रहा है, free होगा, consideration नहीं तो GST नहीं, पर अगर आपको consideration मिलता है, तो इंसिडेंटल, एंसिलरी या clause C में, in the nature of clause A मानी जाएगी, और इसके उपर GST लगता है, आज सारे influencer पर GST आता है, जो भी consideration YouTube से मिल रहा है, सब पर GST आता है, ओके तो देहान रहे, नाउ, ये था clause C, उसके बाद में, हाँ, clause D में आजा, goods and services for commencement or closure, यहाँ पर, थोड़ा इस clause को ऐसा परते, supply or acquisition of goods, including capital goods, including capital goods and services, in connection with commencement or closure of business, सबसे पहले तो, ओके, यहाँ पर दो word, commencement connected to acquisition, closure connected to supply, आपको भी ऐसा करना हो, तो कर सकते हो, जैसे acquisition, acquisition and supply, commencement, commencement of business, and closure of business, आपने input, capital goods, और प्रेवर, इंपूड, इंपॉड, capital goods, business start करने के लिए, acquisition किया, तो और वर्ट्स को arrange कर रहा हूँ, या, business close होने के बाद, supply किया, ओके, अपके, supply किया, तो देखो, वो क्या कहते है, supply और acquisition of goods, including capital goods and services even आपने कोई goods करीदा capital goods करीदा या कोई services करीदी ओके हो सकते हैं आपने acquisition किया हो हो सकते हैं आपने supply किया हो in connection with commencement or closure of business मतलब यह भी activity in the course of business मानी जाएगी सर्थ्वा समझाओ ना ओके बताता हूँ यह pictorial presentation से देखा आप factory setup कर रहे हो और यह factory setup करने के लिए boss आपको machinery और raw material लग रहा है initial commencement के लिए आपने कोई भी goods करीदा कोई भी goods करीदा या कोई भी capital goods करीदा और commencement of business यह आपका commencement है यहाँ लिख दो पर यह commencement है, और for commencement of business, आपने कोई goods खरीदा, वो भी in the course of business माना जाएगा, सर यह तो obvious है, कोई goods business के लिए खरीदा, इन the course of business माना जाएगा, भाई, गौर्मेंट ने clarify किया, क्योंकि पुरानी cases को ध्यान में रखते हुए, कुछ बाते सामने आई थी, department ने यह सवाल उठाए थे, पुराने इसमें, department ने यह सवाल उठाए थे, कि भाई, यह जो goods खरीदे थे, तब तो आपने business start ही नहीं किया, तब तो आपने कोई trade भी नहीं किया, तब तो आपने कोई manufacture भी नहीं किया, क्योंकि जब खरीदा, तब तो चालू हो रहा था, concentrating होई कौन सा business हुआ, इसलिए ऐसे case में, यह जब goods खरीदे गए थे, तब business नहीं था, तो वो goods in the course और business नहीं माने जाएगे, जैसे in simple word, मैं ITC chapter का एक example लेता हूँ, ITC chapter में section 16 कहता है, कि registered person को ITC तब ही मिलेगा, जब उसने goods खरीदे होगे business के लिए, और हम business की definition देख रहे है, औ जब भी इसके आगे business word आएगा, यह सारी activity को धहन में रखा जाएगा, यह सारी activity को धहन में रखा जाएगा, अब business का word ITC में भी आएगा, और ITC law क्या कहता है, अगर आपको inter-level का कुछ याद होगा, तो आप ITC law यह कहता है, कि अगर आपने goods खरीदा, और वो in the course of business खरीद तो सवाल यह है कि क्या यह goods खरीदे वे, in the course of business बोले जाएगे, acquisition of goods before commencement of business, क्या वो भी in the course of business बोले जाएगे, हाँ, clause D के हिसाफ से, अगर कोई goods आप acquire करते हो, including capital goods, या कोई services आप acquire करते हो, okay, for the commencement, तो वो भी in the course of business बोले जाएगे, I hope you understood, या फिर आपने factory close कर दी, closure, okay, आपने factory close कर दी, close करने के बाद कुछ machinery पड़ी हुई थी, 5 साल से machinery उसमें पड़ी हुई थी, 5 साल बाद आपने machinery supply किया, okay, आपको लिखना है तो आल लिख सकते हो, 5 साल बाद यह machinery आपने supply किया, तो जब आप 5 साल बाद supply कर रहे हो, तब आप यह point उटा सकते हो, कि sir, जब मैंने मशनरी बेचा तब तो मेरा बिजनेस ही नहीं था और मेरा बिजनेस नहीं था तो अब मेरा पर GST नहीं आएगा नहीं साब क्लोजर और बिजनेस होने के बाद भी अगर आप उस बिजनेस का कोई गूड सप्लाइ करते हो तो उस पर भी वो भी in the course of business बोला जाएगा और उस पर भी GST आएगा okay I hope यह clause समझाओगा और clause यह समझा D तो please D type कीजिएगा उसके बाद में E okay club और association services important very important for our future discussion very important for our future discussion provision अभी अभी सिफ definition लेना future में हम इसके अपर बहुत discussion करने हो ला है provision by club association society or any such body for a subscription or any other consideration for of the facilities or benefits to its member अभी अभी यहां से definition लेती है पहले चाहर clauses जो है सुनना okay first four clauses जो है वो four clauses business से कहिजना के connected है first diversified activity जो main activity है trade, profession, vocation, manufacture, adventure, wager with profit motive or not diversified activity जो है उसके बाद उससे incidental connected ancillary activity है उसके बाद उस nature की activity जो frequency में करो या ना करो और before or closure of the business के activity है वो तो चलो ठीक है वो जब भी जाओ के commercial law बना ये चार activity को always रखा गया business की definition में लेकिन अब इसके आगे जो मैं पनाने वाला हूँ जो clauses आने वाल है यहां से GST की definition अब अपना कुछ importance रखती है क्यों? क्योंकि GST की जो बिजनेस की डेफिनेशन है ऐसी स्कोप में डालने जा रहा है जो layman जो day to day life में हम उसको business नहीं कहते है बिजनेस नहीं कहते है पर GST law उन activity को add कर रहा है include कर रहा है और business का उसे यहां पर structure दे रहा है color दे रहा है तो अपने contextualize में उसको यहां पर business के scope में ले रहा है now example की तौर पर okay example की तौर पर जैसे आप कोई housing society में रहते हों तो housing society में अगर आप रहते हो बिटा तो society वाले monthly maintenance charges आपको लगा रहे है monthly maintenance charges लगा रहे है for okay common facilities benefit of common facilities and etc. आपके day to day life में कभी यह निमाग भी नहीं आएगा कि society business कर रही है आपके साथ अरे भई वो तो society है charges तो लेगी okay यह लगेगा और वो कई market में नहीं जा रहे है okay यहाँ पर society की facilities ले लो भाई ले लो ले लो ले लो ट्रेड जैसा नहीं कर रहे है लेकिन इवन दो आपके thought process में day to day life में layman के language में कहे तो यह business नहीं कहा जाता है क्योंकि वो अपने member को services दे रही है club अपने member को services दे रहा है okay यहाँ पर कोई association अपने member को services दे रहा है even though वो normal language में business नहीं बोला जाएगा पर GST के लिए वो business बोला जाएगा इसके impact क्या हुए इसके impact यह हुए कि जो भी club swimming pool table tennis cricket restaurant facility banquet hall अगरे अपने member को activity for subscription या consideration पे देता है अपने member को यह बहुत जरूरी है free देता है तो GST नहीं आएगा come on free देता है तो GST नहीं आएगा clear है okay उसको highlight करना okay for subscription या any other consideration देता है तो GST आजाएगा तो ऐसे situation में अगर यह club अपनी member को सारी infrastructure facilities कुछ subscription पे दे रहा है कुछ consideration पे दे रहा है और यहाँ पे commercial society को GST देना पड़ता है housing society को exemption है 7500 तक उसके बाद में GST देना पड़ता है exemption अम exemption चार्टर में पड़ेंगे okay I hope आपको यह समझ में आया होगा okay club और association of services यह समझ में आया होगा तो यह type करो okay यह special include किया गया है GST purpose के लिए in the course of business उसके बाद में admission for a fee admission मतलब ticket charges entry ticket charges for a consideration of a person in any premises जैसे amusement park दिवाली मेला cinema theater इसमें जो आपके ticket charges है वो भी business माने जाएगे अब सर इसमें क्या problem था वो तो business है नहीं बेटा यहाँ पर कभी-कभी कुछ events एक दो बार ही होते हैं तो कुछ लोगों ने सवाल उटाए थे कि यह event जो है amusement park दिवाली मेला circus okay यह एक दो बार ही event हो रहे है इसके ticket business के सी हुए हम regular तो ही बुलते है ट्रेड मतलब regular नहीं आचिए तो यह business में नहीं आएगा तो government ने कहा नहीं तुम्हारी बात बाजी में रखो अगर कभी-कभी कुछ events होते है तो उसकी ticket charges भी business के definition में आएगे बाकी इसमें पढ़ाने जैसा कुछ नहीं है वो ticket charges भी business के definition में आएगे उसके बात में service by office holder service supplied by a person as an as the office holder and office which have been accepted by him in the course or furtherance of trade profession or vocation example advocate get appointed as a member of arbitral tribunal कभी-कभी क्या होता है आपके specialized knowledge के वज़े से आपको as an office holder appoint होते है जैसे कोई company का CFO appoint कर दिया जिसका आपको sitting fees मिलता है director appoint किया जिसका sitting fees मिलता है ओके तो अगर आपको आपके profession के वज़े से कोई office दिया गया जिसका amount आपको मिल रहा है तो उससे जो पैसा आएगा वो भी in the course of business माना जाएगा मतलब किसी भी तरह से आपको छोड़ा नहीं है कि किसी भी तरह से आपको छोड़ा नहीं है ड़न उसके बाद में activities of race club, race club की सारी activity या होने वाली सारी activity इतना course of business बोली जाएगी activities of race club including by way of totalisator और license bookmaker activities of license bookmaker in such club, totalisator मतलब एक device showing the number and amount of baits take on race to facilitate the division of total amount those backing the winner, ज्याता death में नहीं जाना है एक simple word, मैं आपको यह कोगा कि race club की सारी activity बिजनेस बोली जाएगी, बेट लगाना business, पैसा कमाना business, totalisator में आपके बेटिंग का, कॉम्पूटिंग मशिन से वह हिसाब रखना business, सारी activity जो race club पे होगी, वह क्योंने एक ही event हो साल का, वह business बोला जाएगा वह business बोला जाएगा, ठीक है, उसके बाद में next, यहाँ पे, government activity, यह बहुत important है, यह बहुत important है वह क्या कहते है, any activity or transaction undertaken by central government, state government यह local authority, in which they are engaged as a public authority, government की सारी activities, क्योंने as a public authority हो, public services हो, सुनना, government की सारी activities, क्योंने as a public authority हो, public services हो, वह भी business बोला जाएगा, I repeat, वह भी business बोला जाएगा, तो इस तरह से उन्होंने around, बताओ total कितनी activities हो गई, बताओ यहाँ पे business में कितनी activities हो गई Yes, total मेरे कहाँ से nine activities होई, और यह nine activities, यहाँ business मानी जाएगी, यह nine activities business मानी जाएगी Okay, तो उन्होंने बहुत जादा scope रखा, government की public services भी business बोल दिया, Okay, यहने सर क्या हम यह सुचे कि government की public service activity business में आएगा, Yes, तो क्या सर इस पे GST आएगा, GST आएगा नहीं आएगा, हम बात में बात करेंगे, हम बात करेंगे, यह business है क्या हाँ है, उसको अगर exemption भी हो सकता है, उसको schedule 3 भी लग सकता है, जो भी आगे देखेंगे, Okay, तो engage as a public authorities, मतलब public services, वो as a public authority, public services दे रही होगी, तो वो भी in the course of business माना जाएगा, पर, पर हम बात में देखेंगे कि उसको exemption है, schedule 3 में भी cover किया हुआ है, Okay, वो discussion, sorry, schedule 3 में नहीं, section 7.3 में भी cover किया है, sorry, 7.2 में भी cover क किया है, exemption में भी cover किया है, तो वो situation में हम बात में देखेंगे, चली, तो ये था हमारी business की definition, दोस्तों आपके लिए एक homework है, homework दे रहा हो, please करना, Okay, एक chart बनाना, हाँ, एक आदा chart पर आपको देता हो, बनाने के लिए, Okay, chart क्या बनाना है आपको, chart ये बनाना है, कि यहाँ, यहाँ पर, ठीक है, section 27, oh sorry, 217 business, section 217 business, इसको ऐसे दो पार्ट में डिवाइट करना, इसको ऐसे दो पार्ट में डिवाइट करना, पहला, Okay, ये रहाप में बना लो, फिर आपको बनाना है, पहला general activity, रहाप में बना लो, general activities, और दूसरा special activities, एक बार, बना लेना, लिख के देख लोगे, तो दिमाग में रहे जाएगा, special activities, Okay, आप general activity में, आपको, A, B, C, और D, ये general business activities है, Okay, D, चार clauses इदर लगना है, और special, जो business नहीं कही जाती है, पर GST में business माना जाएगा, वो जाएगा, E, F, G, H, और I, ये 5 activities हो सकता है, कि लोग इसको business ना समझे, पर GST उसको business बलेगा, Done, तो ये homework आपको करना है, ओके, this is homework, कल, Okay, मैं virtually check करूगा, ठीक है, Okay, चलिए, तो ये जो है, हमने business की definition देखा, अब next आते है, supply to be in the course of business, supply and not the recipient, चलिए, एक example नीचे का देख लेते हैं, और बाद में उपर वाला point समझाता हूँ, जैसा मैंने आपको कहा था, personal supplies, जो in the course of business नहीं है, पदरन्स of business नहीं है, तभी वो personal supply पे GST नहीं आएगा, अब थोड़ा example ऐसा लेता, कि ये मेरी personal car है, ओके, मेरी personal car है, business नहीं, पहले मैं कह रहा हूँ, अधान से सुनो, ये मेरी personal car है, कोई मैंने इसको business asset वगरे नहीं बता है, और ये personal car मैं sale कर रहा हूँ, मेरे angle से देखना, personal car मैं sale कर रहा हूँ to second end dealer, क्या, ये जो sale है, और मुझे इस car के 40 lakhs रुपीज मिल रहा है, 40 lakhs रुपीज मिल रहा है, 20 lakh के उपर मिल रहा है, पहले का, इवन दो business होगा, पर 20 lakhs तक threshold आपको है, समझ लो मुझे इसके 40 lakh रुपीज मिल रहा है, और मेरी personal car मैं बेच रहा हूँ, क्या, ये business माना जाएगा, now CBIC का clarification है, कि भाई, ये sale तो है, पर every sale is not a business, आपने अगर, कोई goods personal capacity में बेचा है, और कि ये मेरी personal car थी, और ये मैने personal capacity में बेचा, it's not not my trade, profession, vocation, okay, I am just selling, in my personal capacity, तो ये business नहीं माना जाएगा, और इस पर GST नहीं आएगा, from supplier of car angles, ओकि ये business नहीं माना जाएगा, जो खरीद रहा होगा, उसका business हो सकता है, पर हमें business की definition, recipient के angle से नहीं देखना है, हमें business की definition, supplier के angle से देखना है, और supplier, अगर कोई अपने personal goods बेच रहा होगा, तो वो business नहीं माना जाएगा, और उसके पर GST नहीं आएगा, आप अपना second hand mobile बेच रहे हो, shop में जाके, आपके angle से वो business नहीं है, हाँ, shop वाला नया mobile दे रहा है आपको, exchange में, उसके angle से business है, पर आपके angle से business नहीं, कोई पुरानी जुएलरी, कोई lady जो पुरानी जुएलरी है, जुएलर्स के पास जाके बेच रही है, वो business नहीं है, in short, अगर आपके personal capacity में, आप goods बेच रहे हो, तो supplier के angle से देखा जाएगा, वो ही मैंने उपर कहा, यह business की definition जो देखी जाएगी, from supplier angle देखी जाएगी, and not from recipient angle, तो supplier के angle से देखा जाए, तो business नहीं है, वो personal capacity में, लेने वाला business कर रहागा, उससे मुझे कहा लेना देना, GST supplier को देना है, तो supplier का in the course of business होना चाहिए, ऐसे case में देखो, सवाल, an individual buys a car for personal use, and after a year sell it to a car dealer, will the transaction be supply in terms of CGSTS, GST Act, give the reason for the answer, answer is no, because supply is not made by individual, in the course of furtherance of business, further no input tax credit was admissible on such car, at the time of its acquisition, as it was mean for non-business use, अच्चो को credit मिला, अच्चो को बिसने business asset बताई, और नवो in the course of business supply कर रहा है, लेकिन, अगर कोई car मैं business की बताई, जिसका depreciation क्लेम कर रहा हूँ, और वो car जो मैंने business की बताई, जिसका मैं depreciation क्लेम कर रहा हूँ, वो बेचता हूँ, तो वो in the course of business है, और वो in the course of business है, वो incidental to my business है, connected to my business है, उसके ओपर GST देना पड़ता है, जब आप audit करोगे, और audit में आपको ये दिखा कि business की car बेची, बहुत से cases में ने देखाए कि वो GST नहीं देता है, वो कर देखाए कि अरे car बेची इस पर थोड़ी GST आता है, आता है क्योंकि वो business की car थी, वो in the course of business था, पर अपनी personal car बेची तो नहीं आएगा, चलो एक extreme example लेता हूँ, आपने घर की paper रद्दी बेची, घर की paper रद्दी बेची GST नहीं आएगा, पर business के newspaper की रद्दी बेची, जिसके खर्चे business में बता है, वो incidental to, connected to business है, उसके ओपर GST आएगा, तो यह बहुत important है, कि वो आपने जो supply किया, personal capacity में किया, या other capacity में किया, और कि उसको business बोला जाएगा, या नहीं बोला जाएगा, यह जानना बहुत important है, I hope आपको यह point समझाओगा, समझाओगा तो personal capacity का P type करो, समझाओगा तो personal capacity का P type करो, Yes or no? चलिए, अब बिटा, थोड़ा मैं यहाँ पर, bear act पर आओ, लेहन से देखो, तो हमने bear act पर आओ, तो हमने section 7, 1, यह अभी complete किया, यह 4 line अभी complete किया, जिसको 4 गंटे से ज़्यादा लग गया, यह क्या कहता है, एक बार पढ़ लेते हैं bear act, अब act के wordings पढ़ लेते हैं, simplified way में तो हमने समझ लिया, all form of supply of goods, or services, or both, such as sale, okay हमने ले लिया, all form का मतलब ले लिया, goods और service का मतलब समझ लिया, यह bear act है, such as sale, transfer, barter, exchange, license, rental, lease, disposal, made or agreed to be made, यह भी meaning समझ लिया, for consideration यह भी meaning समझ लिया, by a person, person की definition देख लिया, in the course or furtherance of business, business की भी definition हमने देख लिया, clause AA, इस तरह से हमने complete किया, तो 71AA हो गया, 71AA हो गया, अब वो supply includes में क्या कहते है, supply includes में कहते है, 71AA भी आएगा, okay, AA भी आएगा, अब AA क्या है, AA बेटा यहाँ पर एक बार रीड कर लेते है, पूरा इसको समझेंगे, वापस बेरेक पढ़ेंगे, okay, यह क्या कहते देखो, activity और transaction, हाँ, अब मेरे साथ पढ़ो, आप बेरेक आँ, screen पर बढ़ो, activities or transaction by a person, other than individual, to its member or constituents or vice versa, or cash deferred payment or other valuable consideration, सिब रीड करो, समझेंगा कुछ ने, पर रीड करना भी एक तरज से memory के connection लगाना होता है, इसला मेरे साथ रीड करना, explanation, नीचे explanation भी दिया, for the purpose of this clause, it is hereby clarified that, notwithstanding to anything contained in any other law, for time being enforced, or any judgment, decree or order of any court, tribunal or authority, the person and its member or constituents, shall be deemed to be a separate person, and supply of activity or transactions, intersies shall be deemed to take place, from one person to another person, चली, basic memory के connections, आपने start कर दिये, अभी लगे नहीं, पर ये neuros काम कर रहे है, ज़्यादा टिक्निकल हो गया, तो ये neuros काम कर रहे, चलो, तो वर्डिंग्स तो आये कुछ बीच्चन में, कुछ तो आया क्लॉज ए, इसको फिर से एक बार पढ़ता है, simplified way में, simplified way में, और फिर देरे-देरे समझाता हूँ, done, ये तो bear act था, अब देखो, हम देखने वाले 7-1, और 7-1 में A-A, ये A-A, 7-1, A-A, कहां ले ना, हमारे चाट में बताऊगा, पहले इसको समझ लता है, देहान से पढ़ो, एक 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 लाइ, activity or transaction with member or constituents, title में ने ऐसा दिया है, अबाइ, income passes the activities or transaction by a person, by a person other than individual, ये अदरिए था ओर दिया है, with its member or constituents or vice versa, involving cash deferred payment or other valuable consideration, it clarifies that such person and their member or constituents are considered as a separate entities, और इनको separate entity भी माना जाएगा, चलो बताता हो, अभी हमने देखा था, यहाँ पर, बिजनेस की डेफिनेशन में, बिजनेस की डेफिनेशन में, क्लब, एओपी, और सोसाइटी, अब इधर पूरा इधर देहन देना, इधर देहन देना, डोंट स्टक भी तेनी डाउट, दिमाग में कुछ भी होगा, तो बा इधर नहीं है, एक यहाँ पर जो इन्डियूजसन नहीं है, और यह जो कलब, एओपी सोसाइटी, अपने मेंबर्स को, अपने मेंबर्स को, या कॉंस्टिट्ट्ट्ट्ट्ट्स को, अगर इधर सप्लाय करती है, गुड्स का, या service का यानि कोई भी activity करती है activity या transaction करती है activity या transaction करती है ओके तो यह जो है supply माना जाएगा इसमें नहीं क्या बात है बताता हूँ step by step चलते है step number one हुआ क्या हुआ यह कि club, AOP, society जब अपने member या constituents को यहाँ पर activity और transaction कर रही है government ने इसको business तो कह दिया ओके इसको ओके इसको ओके इस treated as business treated as business as per definition as per definition लेकिन सवाल ही होता है कि वेदर वेदर ओके वेदर these transactions वेदर इस transactions treated as supply ओके सवाल यह खड़ा हो गया अब देखो इस पे read petition फाइल हुआ बहुत सारे AOP society ने read petition फाइल किया कि ठीक है होगा हमारा business आपने definition में ले लिया पर हमारी activity और transaction supply ही नहीं है supply ही नहीं है भाई साब supply ही नहीं है मतलब क्या मतलब यह है सुना मतलब यह है कि बहुत सारे supreme court के decisions थे पुराने और पुराने supreme court के decision ने यह कहा कि club और member यह mutually inclusive माने जाएगे exclusive नहीं माने जाएगे मतलब क्या मतलब दोनो एक ही माने जाएगे दोनो अलग-अलग नहीं माने जाएगे club हो गया AOP हो गया society हो गया trust हो गया यह mutually inclusive माने जाएगे exclusive नहीं माने जाएगे तो फिर इसका read petition ये बात में file हुआ कि my lord जब supreme code ये कहे चुका है कि दोनों mutually inclusive माने जाएंगे और exclusive नहीं माने जाएंगे, तो दोनों के बीच में हुई activity, सुनना ध्यान से, दोनों के बीच में हुई activity, ये supply कैसी ही, क्योंकि supply होने के लिए, अगर हम 7-1-A परते हैं तो my lord, okay, वो supplied by 1% to another person होना चीए, यानि जो आप sale, transfer, बाटर, action, lease, dental, disposal कर रहे हो, by 1% to another person होना चीए, my lord, जब ये mutually inclusive है, अगर ये दोनों एक ही है, तो यहाँ दो परसन है नहीं, और अगर यहाँ दो परसन नहीं है, तुनना ध्यान से, अगर यहाँ दो परसन नहीं है, तो, okay, इन में हुई activity supply के scope में आएगी नहीं, होगी business, भाई, तुमने define कर दिया, होगया business में, पर supply में कहाएगा, supply में आने के लिए business के साथ 1% to another person भी होना चाहिए, जो salary के form में नहीं आना चाहिए, salary होगी तो, वो GST नहीं आता है, schedule 3 में हम देख लेंगे, 1% to another होना चाहिए, और separate consideration होना चाह कि इस पे GST नहीं आएगा, भाई साब, बात तो सही है, होगी business activity, पर 2% तो हने चाहिए, इसलिए, government ने clause AA इंट्रोड्यूस किया 2 साहल पहले, और government ने का, कि हम declare कर देते, क्योंकि government को डर लग गया, कि अगर Supreme Court के decision against में चलेगे वापस, तो फिर तो, ओके, ये बच जाएं में, government ने special AA डाला, government ने का, business तो पहली बोला था हमने, चलो उसको supply भी बोल देते हैं, ओके, वो कहते हैं कि, अगर कोई भी active transaction, person, other than individual, मतलब individual छोड़के, कोई भी हो भाई, फिर other than individual बोला, boss, तो scope तो बहुत बढ़ गया, other than individual बोला, इसका मतलब, वो भी trust हो, club हो, AOP हो, AOP हो, BY हो, society हो, company हो, यहाँ पे joint venture हो, AOP पे, अगर वो अपने ही members के साथ, या अपने ही constituents के साथ, कोई activity और transaction करता है, और for consideration करता है, यह बहुत important है, यह activity और transaction free नहीं होना चीए, for consideration होना चीए, और consideration पे करता है, तो वो supply भी माना जाएगा, और vice versa, vice versa मतलब, यह member को देता है, यह member इनको देता है, तो वो supply माना जाएगा, यह specially rate petition डाला था, builder की JV, जो बनती थी उसके लिए, मैं आपको बताता हूँ, इसका background history यह था, नहीं से सुना, बहुत सारे builder JV बनाते है, और JV जब बनाते है, तो एक separate entity बनती है JV, okay, land owner के साथ JV, यह इसके साथ JV, और builder जो Okay, JV separate entity हो जाती है, तो ऐसे situation में, जहां तक देखा जाए, क्या, यह member को, यह member इनको, जो supply कर रहा है, charges लगा रहा है, consideration लगा रहा है, क्या, वो supply के स्कोप में आएगे, yes, तो दो बाते clarify हुई, पहले, कि activity by this person, to its member, और vice versa, for deferred payment, यह supply में तो आएगा, और यह भी clarify किया गया अगर एक line में समझे, कि दोनो separate entity मानी जाएगी, GST purpose के लिए, Supreme Court ने कुछ भी बोला गया हो, notwithstanding to the decisions of any court and etc, उनने कुछ भी बोला हो, यह दोनो person separate entity माने जाएगे, और यह supply माना जाएगा, okay, तो any person, यहां आपको लिखना हो, तो लिख देना, okay, यहां पे club, okay, club, AOP, VOI, other than individual या trust, etc, कोई भी person हो, other than individual, activity और transaction करता है, आपने member के साथ, या vice versa, दोनो separate person माने जाएगे, okay, दोनो separate person माने जाएगे, यह भी separate person माना जाएगा, यह clarify कर दिया गया, वो mutually inclusive, exclusive माने जाएगे, और यह transaction cash deferred payment, तो यह supply कहा जाएगा, इसके उपर GST आएगा, आपके, यह supply बूला जाएगा, done, चलिया, यहाँ पे यह discussion हमने किया, discussion को और आगे बढ़ाते हैं, यह समझ में आया क्या, अगर यह A.A. clause समझ में आया होगा, यह समझ में आया होगा, यह समझ में आया हो बताओ, बाकि आपके doubt में बाद में लेगे है, A.A. अगर समझ में आओगा तो यह टाइप करो जैसे एक्जाम्पल अगर हम ले तो रसिदेंट वेलफेर असोसियेशन मतलब हाउसिंग सोसाइटी अब संस्क्रेथी सोसाइटी अप्लाइज एर कंडिशनर तो इस मेंबर अट एक कंसेशनल प्राइज अपने मेंबर को दिया अगे जैल किया GST आएगा रसिदेंट वेलफेर असोसियेशन कलेक मेंटेनस चार्जेशन अटेनस चार्जेशन प्राइज फाविछ मेंबर अव सर्विस प्राइडर उस पर भी GST आएगा लेकिन मेंटेनस चार्जेशन पे कुछ एक्जंशन है अगे यहां लिख देना लगे से तो GST आएगा बाट सब्जेक्ट टू सम एक्जम्शन अगर मेंटेनन्स चार्ज यह से तो 7000 पासो तक एक्जम्शन है हम एक्जम्शन चेप्टर में देखेंगे अब आजाओ आप कैश कॉल in joint venture हाँ JV के transaction में आ ले रहा और specially cash call in joint venture यहां हम इस बात को discuss करेंगे देखें nature of joint venture JV is a temporary unincorporated association form for a specific project underline JV क्या होती है AOP होता है और AOP जो है specific project के लिए होता है within defined time frame determining taxable nature whether cash call is considered a financial transaction or taxable service depends on the terms in the joint venture agreement cash call purpose cash call involve operating member raising fund from other members on their participating interest these funds are used to cover project expenses outlined in the approved mark program and budget जैसे simple way अगर मैं समझा हो तो हम JV form करता है जिसमें तीन member है और cash call मांगा गया कि बही चलो सभी लोग यहाँ पे 2-2 लाग रुपे जमा करो क्योंकि अब JV start हो गई है 2-2 लाग रुपे इसने 2 लाग दिये इसने 2 लाग दिये अब यह जो 2 लाग रुपे JV को मिले 2 प्लस 2 प्लस 2 6 लाग मिले क्या यह cash call supply के scope में आएगा जो पैसा मिला supply के scope में आएगा क्या यह taxable होगा यह financial transaction financial transaction मतलब क्या यह money के transaction है तो यहाँ पे इसको हम example से समझते है अगर यह money के transaction है तो GST ने आएगा पर अगर यह for supply of goods or service है तो फिर GST आजाएगा इसको नीचे वाले exam cash call मतलब money contribution fund contribution ओके आपका fund contribution cash call का मतलब होता है आपका fund contribution तो देखिये नीचे वो कहता है let's understand the taxability of cash call with the help of following example there are four members in JV including operating member each one contribute 100 as a part of their share सबने फंड ओके contribute गया money में पैसा दिया 100-100 रुपया the total amount of rupees 400 collected operating member purchases machinery for 400 for JV to be used in oil production सबने 400 रुपेस कले किया जिस्ते expenses हुआ मशनरी पे cash call not within the subject of GST since operating member is not carrying out any activity for another for consideration here money paid for purchase of machinery is merely a nature of capital contribution and is therefore transaction in money okay जिनों ने भी मुझे 100-100 रुपय दिये उनको मैं कुछ यहां पे consideration machinery नहीं दे रहाँ तू machine ले sorry okay तू machine ले ले तू machine ले तू machine ले तू machine ले तू machine ले ऐसा ही दे रहाँ यह just capital contribution जिसके लिए JV के लिए machinery खरी दी okay तो ऐसे case में यह जो है transaction in money है उनोंने पैसा दिया invest किया transaction in money है तो इस तरह का capital contribution अगर JV को मिलता है तो वो case में JST नहीं आएगा it's just raising of fund raising of money okay पैसा आया लेकिन उसके against में कोई हमने consideration नहीं दिया है okay वो transaction in money है उसके पर GST नहीं आएगा जो capital contribution होगा okay now example number 2 there are 4 members in JV including operating member each one contribute 100 as a part of their share और total amount rupees 400 collected operating member thereafter uses its own machinery operating member thereafter uses its own machinery and perform exploration and production activity on the behalf of JV दो example में difference कहा है पहले example में 400 से 400 पैसा आया और 400 पैसे से मशनरी खरी दी गई जो JV की मशनरी है तो वो 400 रुपए ये capital contribution हुआ दूसरे example में सारे लोगों से 400 रुपए लिए गए और operating member ने वो 400 रुपए रख लिए और अपनी मशनरी यूज की own मशनरी यूज की तो यहां पे देखो operating member uses its own machinery and therefore providing service within the scope of supply because here operating member is recovering the cost appropriate toward the machinery and services from other JV member in their participating interest ratio मतलब क्या यहां पे जो member अपनी मशनरी यूज कर रहा है अगेंस इस 400 रुपीज या जो भी collection हुआ है तो वो member JV को service दे रहा है तो यहां पे उसका जो contribution है machinery देना ओके वो contribution यहां पे capital contribution नहीं बोला जाएगा cash call नहीं बोला जाएगा ओके वो service बोली जाएगे और इसके ओपर GST आएगा ओके simple word में बताओ कि sir conclude क्या करे conclude यह करे कि अगर member पैसा दे रहा है और fund raise हो रहा है as a capital contribution दे रहा है तो उसके ओपर GST नहीं आएगा वो transaction in money है लेकिन member capital contribution के बज़ा है अपनी machinery यूज करके service दे रहा है तो वो service बोली जाएगी और उसके ओपर GST आएगा that's all ओके यह आपको यहाँ पर conclude करना है और यह इस तरह से हमने 7 1 A with okay 7 1 A complete किया with this clarification done चलिए अब आजाते है 7 1 B okay हमारा अगर आपको याद होगा तो 7 1 A हो गया okay 7 1 A हो गया A हमारे chart में कहां लिखना में बताऊगा पर आपने chart बनाया होगा section 7 का तो section 7 1 और section 7 2 7 1 में हमने यहाँ पर यह देखा consideration है और without consideration है अब consideration में हमने यह देखा 7 1 A जो हमने complete किया और 7 1 B और 7 1 A के नीचे 7 1 A A हमें draw करना है जो हम करेंगे okay 7 1 A हो गया 7 1 A A हो गया जो हम chart में draw करेंगे और 7 1 B अब हम देखेंगे हमारे chart का पहले देख लेते हैं फिर हम इसको chart में लिख लेते हैं तो चलिए देखते हैं 7 1 B 7 1 B क्या कहते है supply includes import of services or consideration whether or not in the course or furtherance of business यह important line है whether or not in the course or furtherance of business किसी को याद आ रहा है कि भई आपने पढ़ा था कभी किसी को याद आ रहा है कि 7 1 1 B चलिए जब हमने Constitution of India देखा तो हमने यहाँ पर Constitution of India में अगर आपको याद होगा तो article आपको वहाँ आना है तो आप आ सकते हो ओके यहाँ पर 269 A में हमने यह देखा था कि import transaction होते है 269 A में जाओ अगर आपको starting पहले जाप्टर में 6-7 नंबर पे होगा page नंबर अगर देख लेते हो जो 269 A आर्टिकल में कहा गया import of goods होगा और services होगी तो यह interstate माना जाएगा यह interstate माना जाएगा तो यह interstate transaction माना जाएगा यह in the course of interstate माना जाएगा ठीक है और इस provision को ध्यान में रखते हुए जब हमारा act बना तो भाई वो तो constitution था वो तो constitution था तो हमें act में भी इसको status रखना है कि जो import of service है उसको act में भी status देना है कि वो supply है क्योंकि यहां से ही act बनेगा और act में हमको लिखना पड़ेगा जो constitution के साब से दिया है आप ऐसा नहीं presume कर सकते है constitution ने दे दिया फिर act में क्यों लिखो नहीं नहीं constitution में दिया तो भी act में तो आपको उसकी provision रखना है तो अब देखो act में क्या किया इन्होंने act में यह किया ध्यान से सुनना बहुत important है IGST act में कहा गया और यहां पे CGST act में supply defined हुआ ध्यान सुनना CGST act में IGST act में जब IGST act पड़ा होगा तब यह कहा गया कि जो imported goods होगा अगर आपका imported goods होगा तो यह supply माना जाएगा यह supply माना जाएगा और इस supply पे IGST लगाने का power इस supply पे IGST लगाने का power यह custom tariff act 1975 में ACD 37 में रहेगा यह point समझा के मझे बताओ यह point समझा के मझे बताओ act में IGST जो है act कहता है कि imported goods यह supply माना जाएगा और इसमें GST लगाने का power custom tariff act में in the form of ACD 37 रहेगा यह समझा क्या आपको समझा होगा तो yes कहिएगा पर अगर हम बात करें तो custom में स्रिफ goods पे ACD 37 लगता है what about service तो CGST act section 7 1 B यह specially बनाया गया constitution की इस provision को धहन में रखते हुए और यह कहा गया कि यह जो है import of service की अगर हम 7 1 B में supply माना जाएगा तो 7 1 B हम क्यों पढ़ रहे है क्योंकि goods तो custom ने cover कर लिया पर क्या service import होती है तो supply है हाँ वो supply है और वो supply इंटर स्टेट है वो supply इंटर स्टेट है यह हम IGST में पढ़ेंगे पहले उसको supply का status दिया गया अगर जो line-up में कहने जाने वाल हो आपके सब thought body में रखना और जो में कहने यह जा रहा हो वो सीधा दिमाग में घुस आना supply जो section 7 है वो सारे act के लिए section यह section है आप CGST पढ़ो, section 7 से supply fix होगा IGST पढ़ो, UTGST पढ़ो, SGST पढ़ो कोई भी act आप पढ़ो, supply section 7 से fix होगा okay, supply हर act में define नहीं है UTGST में define नहीं है, IGST में define नहीं है okay, सब act ने कह दिया कि भाई, यहाँ पे supply मतलब section 7 of CGST act है, वो ही supply माना जाएगा okay, बात समझ में आई क्या, यह वाली समझ में आई तो 7 type करो इसलिए में हर act में, IGST में what do you mean by supply नहीं पढ़ोगा IGST में यह कहा गया है, कि जो supply आपने section 7 में देखा, CGST act वो intra-cub होगा, inter-cub होगा वो बात में देखेंगे, intra-inter का status बात में लेगे, पर supply यहीं है okay, तो supply जो है वो 7 1 B में होगा अब वो inter-state supply है, यह तो constitution ने भी कहा, और जहां तक है, IGST act भी कहेगा, कि यह भी supply inter-state है, इस पर IGST लगेगा, लेकिन section 7 1 B में, okay यह जो import of service है यह supply तभी माना जाएगा यह बड़ा turning point है okay, यह supply कब माना जाएगा देखो, import of service import of service, supply तभी माना जाएगा, अगर यह for consideration होगा, मतलब free import service पे GST नहीं आता है, very important point, okay, section 7 1 B कहता है, कि अगर यह for consideration होगा, तो ही supply माना जाएगा, तो ही import of service पे GST आएगा, okay, import for consideration होगा, और दुसरी एक खास बात इन्होंने क्या कही, यह service अगर for consideration import होगा okay, फिर वो whether whether or not for, okay, business मतलब in the course or furtherance of business, यह बहुत turning point है okay, यह क्या कहता है पहले तो, देखो, import of service पे GST लगाई नहीं लगाई, IGST लगाई नहीं लगाई, यह बात दुसरी है okay, पहले ही 7 1 B का उसको supply मानो, अब 7 1 B का supply मानो मतलब क्या, मतलब, okay यह तीनों condition fulfill करो, कि आपने service import की है आपने service import की है, दूसरी बात, for consideration है, जिसमें consideration involve होना जरूरी है, और तिसरी बात, okay, वो business के लिए हो या ना हो, okay उसके उपर GST आहेगा, मतलब जो 7 1 A में वड़ाई पढ़ा था आपने, और वो main supply का criteria पढ़ा था, उसमें हमने क्या बुला, उसमें 7 1 A में बुला की in the course of business होगा, come on यार, in the course of business होगा, तो ही GST आहेगा, लेकिन import of service को वो आप criteria नहीं लगाओगे, जिसने service import की, वो उसने business के लिए की या ना की, okay consideration दिया होगा, तो GST आहेगा theoretically समझाए क्या पहले बता theoretically समझाए क्या, example में लोगा, theoretically समझाए क्या, whether or not for business, और मैं आपको बता देता हो अगर आप service import करते हो, okay, तो यह case में, import of service पे, on import of service import of service RCM लगता है, RCM मतलब reverse charge mechanism लगता है, यहाने tax recipient को देना होता है, okay, और अब आपका एक सवाल होगा, sir, यह जो consideration है, यह दो condition है, consideration होना चाहिए, whether or not for business होना चाहिए, यह जो है, consideration होगा, तो ही हम GST देंगे, यह import of goods को applicable है क्या, नहीं, यह जो है, 7-1-B only applicable to import of service मतलब क्या, अगर आपने goods import किया होगा, तो it is totally governed by customs act और custom act के जाप से आप consideration दो या no, दो या ना दो goods imported, that's all basic custom duty और SAD लग जया वहाँ freebie आया होगा तो भी SAD 37 देना पड़ता है वहाँ freebie आया होगा तो SAD 37 देना पड़ता है, custom होगा होगा definitely आपको समझ गया, नहीं हुआ होगा तो custom में समझा दोगा, अभी जो भी हम बात कर रहे है वह import service की बात कर रहे है import service पे GST तभी आएगा जब consideration होगा, and similar not applicable for goods, goods totally governed by customs act okay, GST तभी आए consideration होगा, और वह business के लिए आए या ना आए, आपको GST वह supply माना जाएगा, और RCM देना पड़ता है, चलो okay, यह concept आपको समझ में आया होगा I hope, okay, यह clarity आपको मिली होगी, yes or no जोखो पेटाई, इसमें एक सवाल आपका आ सकता है कि sir इन्होंने ऐसा क्यों किया इन्होंने ऐसा क्यों किया यहाँ पे ऐसा condition क्यों रखा कि whether or not for business फ़र depth में लेके जाओ आपको imagine करो situation imagine करो situation okay, USA का बंदा है, okay USA का बंदा है, देखा और यह USA का बंदा service दे रहा है service दे रहा है और service इंडिया में import हो रही है okay, service दे रहा है, service इंडिया में import हो रही है बेटा, यहाँ पे दहां से सुनिएगा यह बंदा लार, management consultancy software consultancy जो भी service इंडिया में import हो रही होगी और अभी तो continuous import हो रही है आज काल तो online जमाने में बाहर से service लेना कोई बड़ी बात नहीं होगी okay, बहुत सारी software encryption service बाहर से ली जा रही है okay, तो दुनिया कोई भी service import होगी होगी हो सकता है कि recipient ने personal purpose के लिए लिए service personal purpose के लिए और RCM है RCM है मतलब tax recipient को देना पड़ता है सरी RCM क्या होता है नहीं पता तो डूब मरो नहीं पता तो डूब मरो नहीं तो chapter इसके बाद next chapter में पड़ा होगा RCM क्या होता है okay, reverse charge है recipient tax देता है उसका तो अब सवाल क्या है? okay, सवाल यह है कि sir, उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि यह business में यूज कर या ना करे है देखो, मैंने architect service बाहर से लिए मैं बहुत बड़ा बंगलो बान रहा हूँ और मैंने architect यहां पर जर्मनी का लगाया जर्मनी से architect टा रहा है मेरा farmhouse का service दे रहा है भाही साब मेरे personal purpose के लिए दे रहा है अगर मेरे angle से देखा जाए तो बिजनस के लिए नहीं होगा अब तो बिजनस कर रहा है ना भाही अगर वो इंडिया में होता है architect और उससे आप service लेते तो GST तो लगता ना आप से अमे क्या लेना देना आप तो RCA में आप tax देना है आप business के लिए use करो या ना करो वो फिरंगी तो कमाके जा रहा है ना अगर वो इंडिया में होता तो GST देता ना तो इसलिए यहाँ पे recipient business के लिए use करे या ना करे सामने वाला तो business कर दा है ना भाही और इसलिए reverse charge में यहाँ पे tax आएगा इसलिए वो recipient लेने वाला business के लिए use करे या ना करे business वाला criteria उसको नहीं लगेगा अगर consideration होगा तो वो case में GST देना पढ़ेगा consideration होगा तो वो case में GST देना पढ़ेगा समझा है नहीं समझा I hope okay inter level पे इतना depth तो आपको पढ़ाया नहीं होगा हाँ आपने मेरा class किया होगा तो definitely मैंने यह inter level पे पूरे depth में पढ़ा दिया था okay चलिए yes or no तो इसलिए यह business का criteria नहीं रखा क्यूंकि liability recipient है okay recipient का recipient business कर रहा है नहीं कर रहा है उससे क्या लेना देना है supply है तो business करके चल रहा है okay इसलिए reverse charge में import service पे यहाँ पे GST देना पढ़ेगा अगर consideration होगा तो अगर consideration होगा तो done यह हमने देखा यहाँ पे चलो यहाँ एक break लेते है और आगे का discussion break के बाद continue करेंगे यहाँ break लेते है और आगे का discussion हम break के बाद continue करेंगे done बेटा चलिए यहाँ रुकते है करेंगे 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 झाल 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 चलिए चलिए तो दोस्तो यहाँ पे clause B क्या कहता है supply includes import of service for consideration consideration को ऐसा बादल करो मतलब free import service पे GST नहीं आएगा whether or not in the course or furtherance of business निचे notes दी है import of service taxable only if there is a consideration ओके देखना हाँ तो आगे लिख सकते हो अगे दिया हुआ है free import of service not liable to GST unless mentioning para 4 of schedule 1 आगे schedule 1 का para 4 देखेंगे ओके उसमें कुछ specific situation ली है पर अभी तो यहीं understanding develop करो कि import of service import of service अगर free है जैसे आप online website access कर रहे हो free YouTube access कर रहे हो free बाहर से service मिल रही है चला अब इंडिया में YouTube का office बंग चुका है Netflix पहले बाहर से free access कर रहे थे free free in short कोई भी services अब तो online में तुमको पता भी नहीं चलती है कि बाहर की service है या नहीं है कोई भी service आप free import कर रहे है उसके पर GST नहीं है except schedule 1 para 4 अब यह तिसरा वाला point आपको confuse कर सकता है अभी ध्यान से पढ़ लेना अभी ध्यान से समझ लेना बात में WhatsApp नहीं करना में रहे हो तिसरा वाला point पहले पढ़ते है even if service is imported for purpose other than business it would be treated as supplier अगर आपने personal purpose के लिए भी service import की supply बोला जाएगा मतलब जो मैं clause B में बोल रहा हूँ clause B यह कहता है supply है या नहीं है अगर आपने business के लिए नहीं भी use किया खुद के लिए भी service import किया for consideration तो supply तो बोला जाएगा but if import of service by an individual in relation to any purpose other than commerce, industry or any other business or profession then it covered under the exemption लेकिन supply तो है taxable तो है पर फिल हाल उन्होंने exemption दिया है individual को individual को जो other than business के लिए import कर रहा है sir दोनों में difference कै है what difference है clause B में यह नहीं पढ़ा रहा हूँ कि tax आएगा नहीं आएगा clause B में यह पढ़ा रहा हूँ कि supply बोला जाएगा क्या हाँ बोला जाएगा supply और कि किसी individual ने service import किया for personal purpose supply बोला जाएगा पर government ने public interest को दहान में रखते हुए अभी फिल हाल उसको exemption रखा है मतलब इंडिया के किसी individual ने अगर अपने personal purpose के लिए for consideration service import कि जैसे architect service मैं ने import की for personal building तो अभी फिलाल exempt है future में taxable हो सकता है क्यों taxable हो सकता है क्योंकि supply का status already है उसको supply का status already है in short ओके यह supply है but exempted है यह समझा क्या समझा होगा तो फटाबट 3 type करो और exempt उसको ही किया जा सकता है जो supply है exempt उसको ही किया जा सकता है जो taxable है ठीक है पर यह exemption सबको नहीं है यह exemption सिफ individual को है जो अपने personal purpose के लिए import करता है तो IGST Act में exemption chapter में इसको और detail में देखेंगे उसको exemption दिया गया also in case of import of service RCM is applicable import of service को RCM applicable होगा चलिए example Mr. A. Appropriator has received an architect service for his personal residence from an architect located in Newark at an agreed consideration US dollar 5000 architect service li US dollar 5000 whether it would be treated as supply and liable to GST पहला सवाल क्या है क्या वो supply बोला जाएगा क्या अगर individual है और इस individual ने servicely अपने personal purpose के लिए जिसका consideration भी दिया dollar 5000 क्या वो supply बोला जाएगा yes, it's a supply under section 7-1-b ये supply है पर क्या GST आएगा क्या तो फिलाल GST exempt है फिलाल GST exempt है I hope ये point आपको समझा होगा अगे यहाँ पे जी एक important discussion था import of services में ठीक है तो चलिए ये concept हमने यहाँ पे देखा regarding to import of service अगर आप bare act में आते हो तो bare act में हमने section 7-1-a मैंने books में बहुत simplified word यूज किया है लेकिन मैं साथ साथ में bare act ले रहा हो जिससे आपको legal jargons भी समझेंगे और next मैं आपको बता दू कि exam के इसाप से simple word में कैसे लिखना चाहिए वो भी समझेगा आपको legal jargons exam में यूज ही करना ऐसा नहीं है तो now section 7-1-a complete किया AA complete किया AA मतलब अगर club association अपने member को service दे रहा है तो explanation कहता है कि कोई भी act का कोई भी decision आपाजी में रखो ये person और उसके member separate entity माने जाएगे separate person माने जाएगे ये explanation कहता है B हमने complete किया importation of service for consideration when whether or not in the course or furtherance of business अब आते हैं बेटा C activities अब C क्या कहता है supply includes supply में अब चोथी activity आ रही है supply includes activities specified in schedule 1 made or agreed to be made without consideration और साथ साथ में schedule 1 में देखेंगे schedule 1 में यहाँ पे नीचे में ने okay bear text लिया है schedule 1 में total 4 पैराज है और यह 4 पैराज और कि यह bear text हमें और detail में और अच्छे से देखना है then okay तो चलिए अब यहाँ पे हम हमारे note से simplified word में इसको समझने की कोशिश करते है अब आते है बेटा activity without consideration जिसको मैं नाम दे रहूँ dim supply इसको dim supply भी कहा जाता है 7 1 C 7 1 C it provides that supply includes activities specified in schedule 1 made or agreed to be made without consideration without consideration अगर हम हम हमारे चाट में आते है section 7 K okay section 7 K क्या था बेटा 1 and 2 okay supply includes, supply excludes 1 में with consideration and without consideration without consideration with consideration में 7 1 A नीचे हम लिखेंगे 7 A A A complete होने के बाद और 7 1 B 7 1 B और ये 7 1 A हमने देख लिया और 7 1 A A भी हमने देख लिया okay अब आते है 7 1 C पे okay 7 1 C कहता है कुछ activity जो schedule 1 में दी गई कुछ activity जो schedule 1 में दी गई जिसमें free भी होगी without consideration भी होगा तो भी supply बोला जाएगा चलो ये वाला part देखते है without consideration वाला आ जाते है यहाँ पर schedule 1 का discussion okay schedule 1 का जनम हो रहा है okay आज उसका जनम हुआ है पेड़े बाटो schedule 1 अब जनमा है okay और ये 7 1 C से जनमा है और okay 9 9 से जनमा section 7 section 7 से जनमा 7 1 C 7 1 C से जनमा प्यारा 1 okay तो ऐसा ट्री family tree बढ़ते जा रहा है अब schedule 1 क्या कहता है जिसमें प्यारा 1 okay बदाई हो बदाई हो schedule 1 का जनम हुआ उसके अंदर प्यारा 1 का भी जनम हो रहा है बहुत फास जनम हो रहा है ठीक है प्यारा 1 क्या कह रहा है देखो बदाई प्यारा प्याराग्राफ है permanent transfer भाई ये permanent word है okay permanent transfer or disposal of business asset business asset where ITC has been availed on such asset चलिए अब यहाँ पर एक term को देखते है permanent मतलब वापस आने वाला नही है और दुसरा business asset okay दूसरा business asset okay permanent transfer of business asset बुला है what is the difference between business asset terms को समझ लेते है business asset and capital asset okay business asset and capital asset इसमें क्या difference है कोई बताबाएगा आपके difference का बेट करूगा कोई बताबाएगा business asset और capital asset का difference क्या है कोई बताबाएगा अगर आपने balance sheet देखियोगी balance sheet में आपकी fixed asset आती है जिसे capital asset fixed asset में immovable भी होता है और movable भी होता है movable में okay हो सकता है आपका furniture फरनीचर उसके बाद में car और अधर बहुत सारी asset immobile में building वगर एक्सेटरा अगे का यह आपकी fixed asset जो capital asset भी हुई फिर current asset भी होती है current asset भी होती है और current asset में cash वगरे और यहां पे stock भी होता है मेरा stock से concern है क्योंकि cash तो money है तो अब वो क्या बात करते है वो आपके balance sheet पे focus कर रहा है और वो कहते है आपकी जो भी business asset होगी मतलब business asset का मतलब क्या मतलब आपकी current, non current, short term, long term, operating okay capitalize as well as tangible, intangible आपकी business asset जो होगी, जो goods के definition में आती है यह service के definition में आती है आपकी जो भी asset होगी दहान से सुनना अगर इस asset को आपने permanent transfer कर दिया permanent transfer कर दिया including stock in trade, stock in trade भी आपका business asset है उन्होंने capital asset word use नहीं किया, business asset word use किया all asset, आपका stock in trade है, जो goods है और यह permanent transfer किया है आपने और यह permanent आपने किसी को free दे दिया okay, आपने free दे दिया यह stock का बॉझे as a free sample free दिया stock of free sample के दिया, donation दिया okay आप ने ने न बुजनेस चालू किया है तो ने ने बुजनेस चालू किया तो आपने, Balaji Trust को पहला consignment free दे दिया अगे होता है बहुत से लोग बाला जी को पेला थे अगर आपने फ्री दिया है without consideration दिया है सुनना ज्यान से without consideration दिया है तो इवंदो यह free होगा यह supply माना जाएगा यह supply माना जाएगा और GST आएगा यह free activity पे कब कब अगर वो asset जिसके आपने ITC लिए हो वो asset जिसके आपने क्या ITC लिए हो अगर आपने वो asset के ITC लिए हो तो supply मैना जाएगा अब immediately आपके दिमाग में सवाल आएगा क्या कि Sir अगर मैंने ITC नहीं लिए हो और free बाटे हो तो फिर supply नहीं ओके thought process कैसे चलो मेरे साथ come on पहला थौट, section 71A, जो main है, section 71A, जो main वड़ा पाव है, supply तभी बोला जाएगा, जब consideration है, second thought, पहले print करो, print करो पुरा, second thought, free supply पे GST नहीं आता है, लेकिन, अगर वो supply schedule 1 के होगे, तो ही GST आता है, बोल एक बार, बोल एक बार, free supply पे GST नहीं आता है, लेकिन, अगर वो schedule 1 के supply होगे, तो ही GST आता है, अब schedule 1 के supply है, मतलब, पैरा 1, इसमें 4 पैराs है, और ये 4 पैराs पे, फ्री supply पे GST आता है, पहला पैरा, पैरा 1 कहता है, कि अगर आपने कोई भी business asset होगी, जो goods के definition में आती है, movable property, immowable property के हम बात नहीं कर रहे है, क्योंकि immowable property किसी को free दे दी, तो goods के definition में नहीं आता है, goods मतलब, any kind of movable property, goods के definition में नहीं आता है, okay, हम बात कर रहे है, goods होना चाहिए, no doubt, basic character तो goods के होना ही चाहिए, जो आपकी business asset है, जो movable है, जो stock है, और ये आपने permanently किसी को free दे दिया, वैसे free दिया तो हम GST नहीं लगाएंगे, लेकिन, अगर आपने उसके purchase करते वक्त, या वो furniture बनाते वक्त, उसके purchase इसके ITC लिये होगे, तो फिर वो supply माना जाएगा, समझा क्या, ITC लिये होगे, तो ही supply माना जाएगा, मतलब, input tax rate has been aware on such asset, तो ही supply माना जाएगा, वो free supply पे, चलिए, तो, ओके थोड़ा इसको और detail में देखते है, there must be a disposal or transfer of business asset, आपने business assets dispose किये, या transfer किये, तुसरा, transfer or disposal must be permanent, okay, permanent किये, उसके बाद में ITC must have been availed on such business asset, उस business asset का ITC आपने लिया, तो वो ये तीन basic condition है, तो ही supply माना जाएगा, सब अगर ITC नहीं लिया होगा, तो नहीं लिया होगा, जैसे, so permanent transfer or disposal of following business asset, without consideration, without consideration, will not be covered within the para, okay, thus will not be deemed as a supply, which ITC is block or not available under GST, मतलब आपने car खरीदी, और car block asset, block ITC में आती है, section 17.5 में, अगर आपने ITC नहीं लिया, और वो free दे दिया, वो free दे दिया, तो फिर GST, supply नहीं बोला जाएगा, क्योंकि ITC नहीं लिया, block था, या फिर block नहीं था, पर आपने लिया नहीं, okay, आपने लिया नह देखो, मैं मेरा example पताता हो, ठीक है, जो अभी face to face class inter के student है, उनको मुझे t-shirt बातना था, okay, around 1000 students है, face to face में, अब मुझे यहाँ पर उनको t-shirt बातना था, मैंने t-shirt खरीदी, और मुझे पता था कि मैं free बातने वाला हू, okay, t-shirt खरीदी, business खर्चा बताया, business promotion खर्चा है, business ठीक है न, t-shirt खरीदी, business खर्चा बताया, उस पर GST लग के आया, पर GST का credit मैंने नहीं लिया, क्यों नहीं लिया, क्योंकि मुझे पता था, कि मुझे वो, okay, free बातना है, जब पहले से पता था, तो मैंने credit लिया ही लिए उसका, even though I was, I am eligible to take ITC, पर मैंने नहीं लिया, क्यो questions आ सकते है, जब मैं कहूँगा, पूछो तभी पूछना, दूसरा example, okay, दूसरा example, दो साल पहले की बात है, हमने पुरे Vsmart के computer system change किया, जो पुराने old computer system है, उसके जगा नए computer system install किया, अब पुराने old computer system 2018 में हमने खरीदे थे, तब GST आ गया था, अब ऐसे situation में, और उसके पहले भी खरीदे होगे, तो मैंने, अगर उसका credit लिया होगा, तो वो criteria अभी भी applicable है, transitional provision में, पर हमें इतना पुराना नहीं जाना है, यह समझना है कि ITC में लिया, तो मैंने GST में वो computer पे ITC ले लिया था, फिर क्या हुआ, फिर जब दो साल पहले हमने नए computer install करने का decision लि तो मैंने एक charitable trust को computer donate कर दिया, free of cost, okay, 12 computer थे, मैंने एक school को दे दिया, कि ले लो आप use कर लो, free of cost दे दिया, अब मैंने तो charity work कर दिया, भाई, मदा आ गया, okay, free दे दिया, दिल को अच्छा लगा, okay, और बच्चों को काम में भी आ रहा है, और सवाल यह है कि जो मैंने business asset dispose कर दिया, आपकी asset fee दे दी, बस एक ही सवाल पूछे थे, क्या, वो सवाल पूछेंगे, तुन्हे ITC लिया था, क्या जब तुन्हे पर्चेस किया था, अगर तुन्हे पर्चेस करते वख ITC लिया होगा, तो तुन्हे free बाटा होगा, तो भी तुझे GST देना पड़ेगा, चल ITC लिया, हमें ITC लिया ना, हमें उसका outward supply पर GST दे, बात को खतम कर, बात को खतम कर, रिजल, यह समझ में आया है क्या, यह हुआ कि तुमने कोई भी asset free दी, जिसके ITC लिया, गौर्मेंट को ITC से problem है, ITC लिया, इसलिए उसको supply treat किया गया, क्योंकि ITC हमने तुमको credit इसलिए दिया था, क्योंकि तुम business में use करोगे, कैसके नहीं effect नहीं होगा, तुम तो free बात रहे हो, दूसरी बात, एक बहुत सी बार यह भी case study आती है, और case study क्या आती है, सर, और यह आप day to day life में या office में यह face कर रहे होगे, सर यह बताओ, कि मैंने 5 AC खरीदने हैं सर, उसमें के 4 AC हमें business में use करने हैं, और एक AC घर पे लेके आजाएंगे, जो business में use नहीं करेंगे, business के लिए, अपने personal के लिए लेके आजाएंगे, और sir, 5 AC हम business के नाम पे खरीदते हैं, business के नाम पे bill लिया ना, sir, तो credit मिल जाता है, और ऐसा आपने day to day life practice में देखा होगा, आपके credit मिल ज किया, आपने उसका credit भी claim कर लिया, और उसमें का AC आप घर पे लेके आगे, by shop, जो AC आप घर पे लेके आगे आगे ना, वो यह पैरा trick हो जाता है, और यह पैरा trick हो जाता है, कि business asset आपने permanent business से ship कर दी, घर पे, permanent अगर आपने business से ship कर दी, तो जो आपने personal purpose के लिए use किया, अ department को पता नहीं चलता है, अभी तक कोई action नहीं हुई, वो बाद अलग है, fraud करना पाप नहीं है, पर पकड़े जाना, जब भी प्यारावन में आप पकड़े जाओगे, तो आपको GST देना है, पकड़े जाना पाप है भाई, फिर तो पुरी बारात आए कि, tax तो दूला रहे और दो साल बात उसको घर पे shift किया तो, या किसी को दे दिया तो, भाई साब जब भी आप बिजनेस से asset निकालोगे, जिसके ITC लिया है, वो asset supply मान लिया जाएगा, उसका valuation होगा, उसका valuation यहाँ पे, CGST rule के साब से rule 27, 28, 29 आगे हम पढ़ेंगे, यह rule को apply करके valuation होगा, पर valuation तो होगा भाई, और आपको अभी बता देता हूँ, अगर पैरावन की case है, क्योंकि तुम्हारा invoice तो नहीं बना, क्योंकि free है, पर तुमने ITC लिया होता, free दे दिया, तो इसका valuation rule 30 से होता है, अभी बता देता हूँ, अब कैसा होता है, rule 30 में देखेंगे, I hope you understood, तो लोग अब iPhone वगएरे इनके भी लेते है personal purpose पर, पर department अब चोटी-चोटी बातों को ignore कर देता है, चोटे-चोटे बातों को ignore कर देता है, तो यह था permanent transfer of business asset, example 1, Vsmart Private Limited has purchased a new projector, the existing old, existing old projector are donated to trust on which ITC was taken, ITC was taken at a time of purchase, whether treated as supply and liable to GST, yes, यहा लिग दो, yes, okay, यह supply है, liable to GST है, as per para 1, okay, यह supply है example number 2, Vsmart Private Limited purchase a car for business use, after 2 years, transfer car for personal consumption to use at home, no ITC taken on call, will transaction be treated as supply, no, ITC नही लिया और मैंने उसको कई पे भी shift कर दिया, गौर्मेंट को कोई दिक्कत नहीं, गौर्मेंट कहती है, ITC नहीं लिया न, GST के context में हमें कोई प्रोब्लम नहीं, income tax में तुमारा क्या है वो तुम देखते जहां तक GST की बात है, हमें कोई दिक्कत नहीं, अगर ITC नहीं लिया होगा, तो यह था, para 1, schedule 1, इसका scope बहुत ज्यादा है, business से asset गायब हुआ, free, जिसके ITC लिए, एक line में समझ लो, कोई भी purpose के लिए गायब हुआ होगा, permanent dispose होगा, भाई साब, तुमें supply treat करके, rules 30 के हिसा then, यह था, without consideration, para 1, ठीक है, और para 1 में यह planning होता है, बहुसे लोग फिर cash में बेज देते हैं, business asset, GST आता है, cash में बेज देते हैं, अब इतना department को पता चलना मुश्कीली है, ठीक है, law बन जाता है, follow करना कभी-कभी इतना practically possible नहीं होता है, पर as a consultant हमें law पता होना चीए, as a consultant हमने उस बंदे को बता देना चीए, देख भई, ऐसा-ऐसा है, जब भी पकड़े जाएगा, अभी GST दे दे, नहीं तो पकड़े गया, तो पुरी 12 आएगी, तो देहन रख, तो इस तरह से para 1 हमने complete किया, अब आते है, para 2 पे, ठीक है, para 2 पे आते है, supply of goods और services और both, very very important para, for example, भाई साहब, यह आपके practical life में भी बहुत important para है, para 2, of schedule 1, without consideration वाला, no doubt, यह जो भी transaction हो रहा है, यह without consideration हो रहा है, यह ध्यान में रखके चलना है, क्योंकि हम schedule 1 में para 2 देख रहा है, without consideration हो रहा है, supply of goods और services और both, between related person, यह between distinct person, as specified in section 25, when made in the course or furtherance of business, और यह free होगा, यह without consideration होगा, यह combine करके आपको फिर से लिखना है, तो लिख देना, without consideration होगा, तो उसे supply माना जाएगा, और GST आएगा, step number 1, बहुत simple way में होगा, अगर आपने related person को free दिया होगा, related person को free दिया होगा, तो वो situation में उस पे GST आएगा, supply कहा जाएगा, para 2 की खास बाद अगर आप देखते हो, तो para 2 में, अगर आपके transaction related है, या distinct person transaction है, तो यह case में उन्होंने यह कहीं नहीं कहा है कि ITC लिया है क्या, नहीं लिया है क्या, उससे कोई लेना नहीं देना नहीं, आपके business का कोई भी goods, आपके business की कोई भी services, आप अपने related को free देते हो, तो वो situation में, वो related person, जो आपने free goods or service दिया, उस पे GST आएगा, detail analysis में जाएंगे, प्लीज, जब तक मेरा discussion खतम नहीं होता है, तब तक कोई सवाल आप नहीं पूछोगे, कोई सवाल नहीं पूछोगे, और in between, आप कोई भी time pass नहीं करोगे, कोई भी thought आपकी दिमाग में नहीं आएगा, बहुत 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 important discussion, चलिए, now example की शुड़वात एक story line से करता है, तो आपको concept समझने में आसानी होगी, पूना में एक software company थी, और उनकी ही 100% subsidy, वो subsidiary थी 100% और वो जो थी, यहाँ पे बैंगलोर में थी, situation ऐसी हुई, कि पूना में जो software company थी, उनके पास project अभी फिलाल नहीं थे, और बैंगलोर की subsidiary के पास project है, पूना में 70 employees थे, और वो 70 employees खाली बैठे थे, और रियल केस है में जो आपके साथ शेर कर रहा हूँ, 70 employees खाली बैठे थे, पूना के 70 employees खाली बैठे करे क्या, तो यहाँ पे इन्होंने 70 employees को भेज़ दिया बैंगलोर, कि जाओ, subsidiary, अपनी subsidiary 100%, और यह 100% अपनी subsidiary है, तो जाओ वहाँ पे, और वहाँ का project handle करो, यहाँ से बैंगलोर, वो 70 employees shift हो गया, तीन मैने के लिए, ठीक है, नाउ, हुआ क्या, जब तीन मैने के लिए shift होने के बाद, department को यह बात पता चली, कही से information आगे होगी department को, तो department ने scrutiny carry out किया, और department को, department को mail में कहीं मिल गया था, यह shifting हुआ करके, और holding company ने, subsidiary company को 70 employee, ऐसे free supply किये, ठीक है बही, अब हमारे यह खाली बैटे है, तुम्हारा project कर लो, free supply किये, तो department ने show cause notice issue किया, और department ने का, show cause, हम आपने जो यह 70 employee, अपने subsidiary को, बैंगलोर में provide किये, यह supply of service, under para 2, without consideration, to related person, in the course of business, क्यों न माना जाए, और यह 70 employee की 3 मेने की salary, जो भी amount आई होगी, उस पे GST क्यों न लगा है जाए, company surprise होगी, भाई साब खाली बैटे थे, क्या करते थे, बेज दिये subsidiary में, तुमने बेजे होगे subsidiary में, बैए, related को, लेकिन para 2, trick हो जाएगा, आपने कोई भी good sales service दी, अपने related को, pre-op cost, pre-op cost, तो उस पे GST आएगा भाई, अगर वो in the course of business दी होगी, yes बेटा, show cause notice आई, मुझे याद है, उनके director मेरे पास आए, अब वो तो layman थे, वो तो कहें, सर इसमें GST कहां से आगया, मैंने कहा GST लगता है, परा 2 case आप से वो situation में GST लगता है, आपने अपना workforce उदर provide किया, subsidiary किया, even though आपकी 100% subsidiary थी, आपकी family के लोग director थे, उसको GST law को लेना देना नह उसमें GST आएगा, okay, related person, same अगर आपने deemed distinct person section 25 के उनको दिया होगा, तो वो case में भी GST आएगा in the course of business, अब एक नया term picture में आएगा, deemed distinct person, so दोस्तों इसको detail में जाने के पहले, दो term को हम analyze करेंगे, पहला related person, okay, और दूसरा deemed distinct person, अब एक सवाल आपके दिवाग में आना चाह कि related मतलब क्या, क्योंकि वैसे तो free supply पे GST नहीं आता है, किसी को free भी आपने दिया तो GST नहीं आता है, पर ये para one कह रहा है कि related को दिया तो GST आएगा, distinct person को दिया तो GST आएगा, तो ये related हैने क्या, तो चलिए, related का definition नीचे समझने की कोशिश करते है, let's understand the term related person, related person, okay, who is under the influence of another person is called as related person like member of same family or subsidiary or group of company etc, but ये तो general definition है, okay, as per section, as per ya explanation, explanation to section 15, okay, as per law related याने क्या, GST law, explanation to section 15 आगे आएगा, उस वे GST के ये साब से related person defined है, तो related person याने क्या, चलो, फटाफट देख लेते हैं, depth में जाने की इतनी जरुवत नहीं है, okay, वैसे भी, ये definition, अगर आपका customs हुआ होगा, तो customs में मैंने ले लिए related की definition, under rule 10, और नहीं हुआ होगा, आगे आग परोगे, तो हम custom में depth में देखेंगे, section 15, person shall be deemed to related person, if such persons are officers or directors of one another company, मतलब, कमपणी और डारेक्टर, रिलेटर माने जाएंगे, okay, ये रिलेतर माने जाएंगे, अगर कमपणी ने डारेक्टर को कोई service दे दी, फ्री, या अपने officer को कोई service दे दी, फ्री, तो company और डारेक्टर्स ये एक में के related माने जाएंगे, और वो case में GST आ सकता है, company ने अपने director या officer को goods दे दिया free, वो related मानी जाएगे, तो persons are officers और directors of one another's businesses, या दो company में common directors है, तो दो company related मानी जाएगी, दूसरा, such persons are legally recognized as partners, such मतलब, यहाँ पे such का मतलब लिखना होगा, तो यहाँ पे supplier and recipient, लिख दो, such equals to supplier and recipient, जिसने goods or service दिया और जिसने goods or service लिया, such person are legally recognized as partners, समझ लो, आप और मैं, मैं आपको service दे रहा हूँ, free दे रहा हूँ, पर हम कही और business में partner भी है, तो अगर हम कही और business में partner है, तो हम related हो जाएगे, फिर free service पे GST आजाएगा, अगर हमारा कोई connection ही नहीं है किसी ढंग से, तो free supply पे GST नहीं आता है, पर अगर हम partner है, त आपको, यह बस समझ में आई कि आपको, चलो, तो legally recognized as a partners होगे, तो GST आजाएगा, such persons are employer and employee, हाँ, आपके employee भी related माने जाएगे, यह clause बहुत important है, आपके employee भी related माने जाएगे, मतलब अगर आपने employee को कोई भी free service दी, employer ने, या कोई भी goods free दे या, employer ने, वो related party transaction में आ सकता है, कोई सवाल नहीं, कोई question नहीं, चुप चप सुनते जाओ, बहुत सारे parameter पर हमें discussion करना है, ठीक है, तो अगर आप employer हो, या employee हो, और वो related होगे, जैसे एक case study लेना चाओगा, सुरत का कोई एक ज्वेलर था, बहुत पुरानी case है, पांचे साल पहले की, उसने अपने employee को car give द इसे नहीं लियाओगा, पैराटू में आते हो, तो कई नहीं लिखाया, ITC लिया है या नहीं लिया, उससे कोई लेना देना नहीं है, पैराटू में related party transaction या distinct person transaction, okay, free होए, कि GST आया, तो आज अगर आप कोई अपने employee को give देते हो, तो ख्याल रखना related party transaction में फस जाओगे, औ और free भी दिया होगा, तो GST आ सकता है, इसके कुछ exception से आगे देखेंगे, now next, a third person control, own, hold, 25% voting stock or share in both of them, both of them मतलब supplier and recipient, लिख लो वहाँ पे, किसी तिसरे ने, directly और indirectly, supplier recipient के बीच में 25% से ज्यादा stake रखा हुआ है, तो related party माने जाएगे, समझ लो, example लो, okay, कोई XYZ class है, famous class है, दोनों में 25% से ज्यादा stake, विदान तू ने रखा हुआ है, बाइजू ने रखा हुआ है, अब बाइजू की capacity नहीं पर example ले रहा हूँ, okay, जैसे बाइजू ने आकाश को acquire किया, वी स्मार्ट को acquire कर लिया, आकाश में acquisition ले लिया, यहाँ पे 80-90%, वी स्मार्ट में acquisition ले लि तो आकाश और वी स्मार्ट रिलेटिन माने जाएगे, इसलिए वी स्मार्ट कोई भी सर्विस आकाश को देगा, या आकाश कोई भी सर्विस वी स्मार्ट को देगा, तो वो related party transaction माना जाएगा तीसरे के बज़े से, दूसरा example, जो आपने day-to-day life का बतात हो, okay, दूसरा example यह कभी party मनाने गए, दूनों, okay, party मना रहे है, मैंने उसको free दिया, okay, अगर technically देखा जाए, GST के context में, तो मैंने party में उसको free party दिया, तो GST आजाएगा, आपने related है, वालतु example है, पर समाहिने के लिए दिया है, okay, तो अब ऐसे case में, यहां पे related माना जाएगा, किसी तिसरे के वज़े से, one of them control directly, indirectly, others, holding and subsidiary company, एक का दुसरे पे control, holding and subsidiary company, यह भी related माने जाएगे, next, third person control directly, indirectly, both of them, third person controls the directly, indirectly, both of them, अब यह वाले उपर clause में फरक किया है, किसरे परसन का stake नहीं है, उपर में direct stake है, इसमें stake नहीं है, पर funding है, और दोनों को funding किया है, तो किसी तिसरे का funding, दोनों में होने के वज़े से control हो रहा है उसका, okay, किसी तिसरे का, सुनो, किसी तिसरे का control हमारे में दोनों में होगा, तो हम दोनों related माने जाएगे, such person together control directly, indirectly, third person, हम दोनों मिलके, किसी third को control कर लेए, तो हम related माने जाएगे, such person are member of same family, okay, such person are member of same family, and one of them is sole agent, यह sole distributor, और sole concessioner of other, यह last वाला point समझ लो, अगर आप custom law पढ़ते हो, पढ़ने वाले हो, जो भी हो, customs में यह कहा गया है कि sole agent, यह sole distributor, यह sole concessioner, यह related तभी वो लेंगे, if any of the appropriate criteria is fulfilled, custom में पढ़ोगे, कि agent, sole agent वैसे related नहीं, पर sole agent के साथ साथ वो, यहाँ पर officer director होगा, partner होगा, control होगा, तो ही related माना जाएगा, पर GST में ऐसा नहीं है, GST में merely sole agent होगा, sole distributor होगा, sole concessioner होगा, तो related माना जाएगा, यहाँ पर industry को बहुत बड़ा problem है, क्योंगी क्या हो जाता है, okay, sole agency देना, sole distributorship देना है, normal business transaction है, और अगर आपने sole distributorship दे दी, तो आप related transaction में first जाते हो, जिसमें valuation में भी बहुत दिक्कत जाती है आपको, okay, और industries को बहुत oppose कर रही है, कि sole distributor, just sole distributor, sole agent और sole concessioner होने से हम related कैसे होगा, okay, कुछ तो और होना चाहिए, पर GST में government नहीं मान रही है, GST में कह रही है, कि just sole distributor भी हो गया, तो भी आप related माने जाओगे, पर हमें same family के definition पर होगा, नीचे आप अगर same family के definition में आते हो, okay, family, section 249, family means, ठीको, spouse and children of a person, अब भई, आप same family के हो, और in the course of business, ये क्याल रखना, ये क्याल रखना, okay, family person भी related है, पर supply तभी बोला जाएगा, अगर मैं मेरे family person को कोई goods और service दे रहा हो, in the course of business दे रहा हो, तो related माने जाएगा, okay, मैं मेरे family person को बहुत free service देता हो, मेरे बेटे को देता हो, okay, मेरे parents को देता हो, मेरे wife को देता हो, बहुत सारी free services देता हो, तो कै सब भी GST में आएगा, नहीं, वो goods और services जो in the course of business दे गई free, उस पे GST आएगा, example, my wife is the interior decorator, और मैं उसके GST के return file कर रहा हो, अब GST के return file करना, और प्यार करना दोनों में फरक है, GST के return file करना ये in the course of business है, अगर practically और मैं honestly government को कहो, तो मुझे GST देना पड़ेगा, even though मैंने मेरे भाइप को free service दी, वो in the course of her business है, in the course of my business है, तो वो GST के इसमें आएगा, तो यहाँ पर ध्यान रहे, कि family में भी अगर हम supply कर रहे हैं, और वो in the course of business supply कर रहे हैं, तो इसके आपर GST आएगा, पर family आने क्या, okay family आने क्या, definition बहुत important है, family आने, okay spouse और children, यह तो आपके family member ही बोले जाएगे, दूसरा, parents, grandparents, brother, sister of a person, if they are only dependent on the said person, तो यह related बोले जाएगे, very very important, parent, grandparent, brother or sister, यह चार लोग related, कभी बोले जाएगे, जब वो dependent होगे, sir dependent में emotionally या financially, लिखना होगा तो financially dependent, emotionally नहीं, okay, मतलब spouse और children, वो dependent हो या ना हो, वो तो always related बोले जाएगे, फिर आपके dependent हो या ना हो, लेकिन parents, grandparents, brother, sister यह related तभी बोले जाएगे, अगर वो आपके dependent होगे, तो financially dependent होगे तो, आपके तो family की definition हमने देखी, और यह related की definition हमने देखी, भाई related की definition समझोगी, तो फटाफट बता, आपके कहो, आर लिको फटाफट, चलो, आर लिको फटाफट, चलिए दोस्तो, आज का session यहीं end करते हैं, I hope आज का session आपको अच्छा लगा होगा, तो yes, good day, good night to all of you, आज का दीन आपका बहुत अच्छा रहा, thank you, thank you so much.